नमस्कार, आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा नाइन्थ की सामाजिक विज्ञान में जो इतिहास की बुक है जिसका नाम भारत और समकालीन विश्व है, उसका पहला पाठ फ्रांसीसी क्रांति, french revolution. इस पाठ को आज हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, आज हम बात करते हैं इक्वलिटी, लिबर्टी, फर्टिलिटी, मतलब कि स्वतंत्रता, समानता, बंधुता की बात करते हैं। हमने कभी सोचा है कि ये चीज कहां से आया, इस, इसकी जो कॉन्सेप्ट है ये कहां से उभरा, हम तक कैसे पहुंचा? और हम आज बड़े खुल के कहते कि भाई मैं स्वतंत्र हूं, मुझे समानता है सब जगह, हम तो बंधुत्व की भावना रखते हैं, ये चीज़ कहां से आया? तो ये जो चीज़ है वो सबसे पहले फ्रांस से आया। हालांकि फ्रांस की क्रांति से पहले ये था, लेकिन सिर्फ था, सिर्फ कहने के लिए था, वास्तविकता में नहीं था। फ्रांस की क्रांति होने के बाद जो कमजोर वर्ग था, जो किसान थे, जो छोटे वर्ग थे, वो उभर कर सामने आए। उन्होंने अपने अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी और कहा कि हम सब समान हैं, हम सब स्वतंत्र हैं, हम सब बंधुत्व की भावना रखते हैं। और फ्रांस की क्रांति ने साबित भी कर दिया कि छोटा से छोटा आदमी, कमजोर से कमजोर आदमी भी चाहे तो वो बड़े से बड़े शासक को हिला सकता है। फ्रांस की क्रांति में जो वहां का शासन था वो राजतंत्र चलता था, मोनार्की चलती थी। तो फ्रांस की क्रांति ने वहां पर मोनार्की को खत्म कर दिया, लेकिन जैसे ही फ्रांस की क्रांति समाप्त हुई वापस से राजा का शासन आ गया। देखिए, फ्रांस की क्रांति जो थी ना, स्विस एकदम 360 के एंगल में चली। पहले खत्म किया राजा के शासन को, मोनार्की को खत्म किया, फिर जैसे ही खत्म हुई खत्म हुई वापस से राजा का शासन आ गया, है कि नहीं? फ्रांस की क्रांति में ही सबसे पहले मानव के लिए अधिकार घोषणा पत्र जारी किया गया। मानव अधिकार घोषणा पत्र, ह्यूमन राइट्स, कि भाई मानव के लिए क्या क्या अधिकार होने चाहिए, किस प्रकार के अधिकार होने चाहिए, इसका एक घोषणा पत्र फ्रांस की क्रांति में ही लाया गया ताकि सभी लोगों को उनके अधिकार पता चल सके। देखिए, फ्रांस की क्रांति जो थी वो 18वीं सदी के उत्तरांत में हुई। उस क्रांति के होने के पीछे का जो माहौल था ना, जो वातावरण था, जो कारण था, वो कारण क्या-क्या थे, ऐसी क्या आवश्यकता पड़ गई कि वो क्रांति हो, हो गई। तो देखिए, फ्रांस की क्रांति होने के पीछे बहुत सारे कारण थे। हमने उन कारण को राजनीतिक कारण मतलब पॉलिटिकल कारण, सामाजिक मतलब सोशल कॉजेज, आर्थिक मतलब कि इकोनॉमिक कॉजेज, बुद्धिगत मतलब इंटेलेक्चुअल कॉजेज के रूप में बांटा है, चार भागों में बांटा है। सबसे पहले हम पॉलिटिकल कॉजेज मतलब कि राजनीतिक कारण देख लेते हैं कि फ्रांसीसी क्रांति के पीछे कौन-कौन से राजनीतिक कारण थे। तो देखिए, राजनीतिक कारण को समझने से पहले हम देखते हैं कि जो फ्रांस था, जो देश था, वहां पे एक तो राजाशाही चलती थी, मोनार्की चलती थी, राजा का शासन चलता था। और राजा मतलब कैसा कि भाई मैं तो भगवान का दूत हूं, मुझे भगवान ने ही भेजा है, मुझे भगवान ने राजा बनाया है आप जनता पे शासन करने के लिए, और उन पे जुल्म ढाता था।
फ्रांस में जिस राजवंश का शासक था वो था बुर्बो राजवंश। तो जितने भी राजा हुए ये सब बुर्बो राजवंश के ही शासक थे। तो देखिए हम लुई चौदह से स्टार्ट करते हैं। लुई चौदह का जो शासनकाल था ना वो 1643 से लेकर 1715 तक चला और ये बड़ा ही क्रूर शासक था। इसने जो सत्ता थी ना वो पूरे अपने हाथ में ले ली थी, सत्ता का केंद्रीकरण कर लिया था, मतलब कि पावर सेंट्रलाइजेशन इसने कर लिया था। ये जो कहेगा वही होगा, ये जो कहेगा वही न्याय, ये जो कहेगा वही कानून, ठीक है ना। बड़ा ही निरंकुश शासक था ये, डिस्पॉट था, जो करता कह देता मतलब हो जाता, बड़ा ही निरंकुश, जनता पर थोड़ी सी दया भी नहीं करता था। और इसने बहुत सारे युद्ध भी लड़े थे, बहुत सारे युद्ध लड़े, बहुत सारे वॉर्स लड़े, जिसके कारण फ्रांस में जो है कर्जा बढ़ गया। फिर लुई चौदह जो था एक अच्छा शासक था, मतलब कि शासक करने के लिए, शासन करने के लिए अच्छा शासक था, हालांकि मानवता की दृष्टि से बहुत ही घटिया था। लेकिन लुई चौदह के बाद आया लुई पंद्रह। लुई पंद्रह शासक था, वो बहुत बड़ा ही कमजोर शासक था। कमजोर से मतलब कि उसको ठीक से शासन चलाना आता नहीं था। आते ही उसने सबसे पहले सात साल तक तो युद्ध लड़ा, और युद्ध लड़ा, एक तो फ्रांस में पहले से बहुत ज्यादा कर्जा था, युद्ध लड़ा तो और ज्यादा कर्जा जो था वो बढ़ गया। और ये एक अच्छा प्रशासनिक अधिकारी भी नहीं था, इसको ठीक से प्रशासन चलाना भी नहीं आता, जो कुछ अक्ल नहीं थी कि प्रशासन, जो प्रशासन है, एडमिनिस्ट्रेशन है, वो कैसे चलाना है, ठीक है। तो इसका भी जो शासनकाल था वो सत्रह सौ पंद्रह से लेकर सत्रह सौ चौहत्तर तक चला। अभी इसके बाद लुई सोलह आया। लुई सोलह के शासनकाल में ही फ्रांस की क्रांति हुई और हमको लुई सोलह को लेके ही चलना है। तो देखिए लुई सोलह कब आया? सत्रह सौ चौहत्तर में आया और सत्रह सौ बानवे तक रहा। जब ये शासक बना वहां का, तब ये मात्र 20 साल का था। क्या था? 20 साल का था। जब ये शासक बना तो इसका इरादा अच्छा था, इसका थोड़ा मतलब दयालु सा दिल था कि भाई हमें जनता की भलाई करनी है, वो करना, मतलब ये जो इंसान है वो अच्छा था, गुड जो इसका इंटेंशन था वो गुड इंटेंशन था, लेकिन कुछ ज़्यादा कर नहीं पाया क्योंकि ठीक से शासन चलाना आता नहीं था, कैसे शासन चलाना कुछ पता नहीं था, है कि नहीं। तो इरादा अच्छा होने के बाद कुछ कर नहीं पाया तो फायदा क्या है कि नहीं। ये बहुत ही कमजोर टाइप का शासक था, कोई भी निर्णय लेता था, कोई भी डिसीजन लेता था, उससे बैक कर जाता था, पीछे हट जाता था उससे। जब ये शासक बना नया नया, तो इसने जो वहाँ का राजकोट था, जो राजकोष था, जो ट्रेजरी थी, वो खाली पाई। वहाँ पर खजाना तो था ही नहीं, क्योंकि पहले ही सब लोग युद्ध में गवा चुके थे, इनके जो बाप दादा थे सबने इसको युद्ध में ही गवा दिया, तो पूरा जो खजाना था फ्रांस का वो तो एकदम से खाली हो गया था। अभी इसने क्या किया, इसने जो ऑस्ट्रिया था, इसके फ्रांस के पड़ोसी राज्य ऑस्ट्रिया की महारानी से विवाह कर लिया, ठीक है ना, और उसका नाम था मैरी एंटोएंथ। इससे देखिए, इससे इसने शादी कर ली। ये कहाँ की थी? ऑस्ट्रिया की महारानी थी।
शादी करी वो अच्छा है, ठीक है, अच्छी शादी की, लेकिन इसने एक बहुत बड़ी गड़बड़ी कर दी। इसने अपनी पत्नी को ही सलाहकार बना दिया कि भाई तुम मुझे एडवाइस देना, लीगल एडवाइस देना। और पत्नी भाई साहब एक शासक को एडवाइस देगी तो सीधी सी बात है वो ठीक से एडवाइस नहीं दे पाई, वो भी सलाहकार बन गई ये, इसीलिए ये राजा ठीक से शासन नहीं चला पाया। इसके बाद एक तो फ्रांस का जो खजाना था पहले से ही खाली था, और इस फ्रांस का शत्रु कौन था? ब्रिटेन था, ठीक है ना। ब्रिटेन इसका शत्रु था, अमेरिका दोस्त था, अच्छे से अमेरिका के साथ रहता था, ठीक है। तो इसने क्या किया कि जो अमेरिका के जो तेरह उपनिवेश थे वो ब्रिटेन के कब्जे में थे, ब्रिटेन के कब्जे में अमेरिका के तेरह उपनिवेश थे, उसको छुड़ाने के लिए फ्रांस ने अमेरिका का साथ दिया, जाके तेरह उपनिवेश छुड़ा दिए और अमेरिका युद्ध जीत भी गया। लेकिन यहाँ पे फ्रांस की लंका लग गई, जो जितना कुछ बचा था वो भी गया और बहुत ज्यादा कर्जा हो गया। और जो कर्जदाता थे वो बोले कि भाई हम तो इतने से ब्याज में मानेंगे नहीं, हम तो दस परसेंट इंटरेस्ट लेंगे, तो और ज्यादा कर्जा हो गया, महंगाई बढ़ने लगी धीरे धीरे। तो ये कुछ राजनीतिक कारण थे। अब देखते हैं सामाजिक कारण क्या क्या थे। तो देखिए जो फ्रांस की जो सोसाइटी थी ना वो तीन भागों में बटी हुई थी। जो फ्रांस का समाज था वो तीन भागों में बटा हुआ था, उसको असेट्स कहते थे, first estates, second estates, third estates, ठीक है ना। तो जो फर्स्ट असेट्स में जो है पादरी वर्ग आता था, जो चर्च को संभालते थे, जो फादर मदर जो चर्च के होते थे वो सब आते, जैसे भारत में पुजारी होते ना, वैसे क्रिश्चियनिटी में फादर्स वगैरह होते, जो पादरी लोग थे वो फर्स्ट असेट्स में आते थे। सेकंड असेट्स में कुलीन वर्ग आता था, मतलब कि जो शासन चलाते सामंत थे, जो छोटी छोटी जनता पर शासन करते सामंत जो थे वो कुलीन वर्ग था, ठीक है। तो देखिए पादरी वर्ग की जो जनसंख्या थी फ्रांस में वो करीबन एक लाख के आसपास थी, और कुलीन वर्ग की जो जनसंख्या थी वो करीबन चार लाख के आसपास थी। इसके बाद जो जो तृतीय असेट्स था, मतलब तीसरा जो असेट्स था, थर्ड असेट्स था, उसमें क्या क्या आते थे? जो थोड़े बहुत बड़े व्यापारी थे, जो फिर जो व्यापारी थे, फिर क्या जो वकील थे, कर्मचारी थे, वो सब आते थे। इसके बाद किसान और कारीगर आते थे, और इससे भी नीचे छोटे किसान आते थे जिनके पास कुछ जमीन नहीं थी, सिर्फ खेती करते थे, मजदूरी करते थे, दिन दहाड़ी मतलब कि डेली खा के डेली कमाते थे, मतलब डेली कमा के डेली खाते थे, इस प्रकार के किसान आते थे। तो जो तीसरा असेट्स था इसमें भी एक तो बड़े किसान थे, अच्छे अच्छे काम करने वाले वकील जैसे लोग थे, और एक बहुत ही छोटे किसान थे जिनके पास कुछ भी नहीं था जमीन के नाम पे। ये तक तो ठीक था। अभी क्या था कि जो पहला एसेट्स, जो फर्स्ट एसेट्स और सेकंड एसेट्स था ना, इनको कुछ विशेष अधिकार प्राप्त थे। किस प्रकार के विशेष अधिकार? जैसे कि इनको जो टैक्स था ना, कर था ना, उसको छूट थी, मतलब कि इनको टैक्स देना ही नहीं, छूट मतलब ना के बराबर इनको टैक्स देना, टैक्स देना ही नहीं, ऐसा था इनको कि भाई हम पहला और दूसरा एसेट्स टैक्स नहीं देगा, थर्ड असेट जो था, ती, जो तीसरा असेट्स था वो क्या करेगा, टैक्स देगा, ठीक है। अभी देखिए तीसरा असेट्स में भी अलग अलग थे, जो गरीब, एक तो ऐसे किसान थे जिनके पास जमीन थी, वो तो ठीक है वो टैक्स भर देते। अभी ऐसे किसान टैक्स कहां से लाएंगे जो डेली कमा के डेली खाते थे, वो कहां से टैक्स देंगे भाई, फिर भी वो लोग देते थे, ठीक है ना।
अब देखिए भूमि का बंटवारा कैसा था, तो जो प्रथम असेट्स था, जो पहला एसेट्स, सेकंड जो सेकंड एसेट्स और जो थर्ड एसेट्स के जो सबसे ऊपर वाले लोग थे ना, जिनके पास जमीन वगैरह थी, अमीर लोग थे थर्ड एसेट्स में, उनके पास तीन, इन तीनों को मिला के, इन तीनों को मिला के देखिए, इन तीन, इन ती, इन तीनों को मिला के 60% इनके पास जमीन थी। कितनी? 60% जमीन इन तीनों के पास। बाकी जो दो थे ये यहाँ पे, इनके पास कुछ जमीन के नाम पे बहुत छोटी सी जमीन थी, है कि नहीं, ये था। और सबसे ज्यादा जन, जनसंख्या किसकी थी? तीसरे असेट्स की सबसे ज्यादा जनसंख्या थी। मतलब कि पहले और दूसरे असेट्स की जनसंख्या बहुत ही कम है, 5 लाख के आसपास होगी, लेकिन 60% के आसपास जमीन इनके पास है। जनसंख्या सबसे ज्यादा तीसरे असेट्स के है, मतलब, मतलब तीसरे वर्ग के जो लोग हैं उनके पास उनकी जनसंख्या बहुत ही ज्यादा है, लेकिन जमीन उनके पास बहुत ही कम है, है कि नहीं। इसके अलावा जो कुलीन वर्ग था उनको एक और प्रकार का विशेष अधिकार था। वो क्या करते थे, जो तीसरे असेट्स के लोग थे ना उनसे टैक्स लेते थे, सामंती कर लेते थे उनसे। इसके बाद जो किसान था उसका स्वामी कौन हो गया? कुलीन वाला हो गया। जो कुलीन वर्ग सेकंड एसेट्स को वो स्वामी मानते थे और फर्स्ट एसेट को पता नहीं क्या क्या मानते थे। तो कुलीन वर्ग जो थे वो किसान से सेवा भी लेते थे, किसान उनकी सेवा भी करता था, ठीक है ना, घरों में काम भी करने जाता था। जो सैन्य कभी युद्ध वगैरह हो गया तो जाएगा लड़ने कौन? किसान जाएगा, तो लड़ने भी जाता था। और जब सड़कों वगैरह बनाना होती तो किसान ही आता था बनाने के लिए। सब कुछ काम किसान करते था, बाकी ये तो सिर्फ मजे करते थे, ऐसा था, ठीक है ना। अभी इतना ही नहीं, टैक्स के नाम पे देखिए कितना वसूला जाता है, टैक्स मतलब इनसे कितना लिया जाता है। तो सबसे पहले किसानों से जो है टाइड लिया जाता है, टाइड, टाइड मतलब एक प्रकार टैक्स था, धार्मिक टैक्स कह सकते हो, धार्मिक जो सर्च लेता है टैक्स, धार्मिक कर, ठीक है ना। वो कितना लेता था, जितना कृषि हुई, मान लीजिए 1 लाख के कृषि का उपज हुआ, उसमें से दस हजार मतलब दस परसेंट का हिस्सा कौन ले लेगा, सर्च को टैक्स देना पड़ेगा प्रत्यक्ष कर एकदम, कि आपका जितना आपने कमाया उसका दस परसेंट टैक्स कौन लेगा, सर्च लेगा। क्यों? क्योंकि टाइड है, धार्मिक कर है, ठीक है ना। सेकंड कर था टाइल, टाइल मतलब प्रत्यक्ष कर, ये जो था ये सीधा जो शासक था, जो राजा था उसको देना पड़ता था टाइल। इसके बाद तीसरा था अप्रत्यक्ष कर। क्या अप्रत्यक्ष कर मतलब कि जो हम देते हैं जीएसटी वगैरह वो सब अप्रत्यक्ष कर। तो उसी प्रकार से वहां पर नमक, तंबाकू जैसी जो रोजाना यूज होने, होने वाली जो सामग्री थी ना, उस पर भी इन तीसरे वर्ग को, तीसरे असेट्स को टैक्स देना पड़ता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अभी देखते हैं आर्थिक कारण क्या कहते हैं। हमने सामाजिक कारण देख लिए, ठीक है ना, राजनीतिक कारण भी देख लिए, आर्थिक कारण क्या कहते हैं। तो देखिए हमने देखा था कि फ्रांस ने अमेरिका के साथ मिलकर ब्रिटेन के खिलाफ युद्ध किया, उसमें उसकी पहले से कंगाली हो रखी थी, महंगाई दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रही थी, इतनी महंगाई बढ़ गई थी कि जो फ्रांस में पाव रोटी खाते हैं ना, वहां पर जो फ्रांस के लोग थे पाव रोटी खाते थे, ठीक है ना, उस पाव रोटी की कीमतें आसमान छू रही थी, लोगों को खाने के लिए पाव रोटी भी नहीं थी, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे जो ये, ये आप देख बड़े, ये बड़ा ही सुंदर भव्य सा महल है, इसको व्यवसाय का पैलेस कहते हैं। यहाँ पे वो शासक रहता था, जो राजा था, किंग था, यहाँ पे रहता था। और ये पेरिस से, जो कि फ्रांस की राजधानी थी पेरिस, उससे बहुत ज़्यादा दूर था। क्यों दूर था? क्योंकि फ्रांस के राजा को लगता था कि हम कहाँ जनता की भीड़ में रहेंगे, अच्छे से दूसरी के मस्त अलग से एक महल बनाते हैं, वहाँ पे रहते हैं। तो पेरिस से बहुत ज़्यादा ये महल दूर था, ये वहाँ पे रहते थे। इतना बड़ा महल, इतना सुंदर सा महल है, आप इसके अंदर का देखिए, एकदम कांच वास सब है इसके अंदर का, देखिए है कि नहीं। अब इसको चलाने के लिए पैसा चाहिए, तो ये पैसा कहाँ से आता था? गरीबों से आता था, किसान से आता था, तीसरे असेट्स से आता था, वहाँ से पैसा आता था। इसको चलाने के लिए पैसा चाहिए, तो पैसा तो भाई पहले से एक तो जो इनका बजट था वो तो नीचे ही जा रहा था, ठीक है। और क्या हो रहा था कि जो जनसंख्या थी ना, पॉपुलेशन बढ़ रही थी, जो पॉपुलेशन थी दिन प्रतिदिन क्या हो रही थी, बढ़ जाती थी, ठीक है ना। तो देखिए 1715 में इनकी जो जनसंख्या थी कितनी थी, 2.3 करोड़ थी, और वहीं पे 1789 में इनकी जनसंख्या कितनी थी, 2.8 करोड़ हो गई। और देखिए जब मुसीबत आती है ना तो एक साथ आती है। उसी समय जो थी ना वो खतरनाक सर्दी पड़ी, जिसके कारण जो फसल थी वो भी खराब हो गई। फसल खराब हो गई तो जो खाने की कीमतें थी वो भी दिन प्रतिदिन बढ़ने लगी। और इसके अलावा सर्दी तो पड़ी ही और अकाल भी पड़ गया। अकाल पड़ने के कारण फसल उगी नहीं, जितनी उगी सर्दी पड़ने के कारण खराब हो गई, खराब हो गई, फसल थी नहीं, कीमतें जो थी अपने आप बढ़ने लगी। तो कीमतें इतनी बढ़ी कि पाव रोटी की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई। आज हम लोग सामान्य जो रोटी खाते हैं ना दिन प्रतिदिन, वहाँ पे वो लोग पाव रोटी खाते थे, इस प्रकार पाव रोटी खाते थे, उसकी कीमतें बढ़ गई। लोगों को जीविका का संकट होने लगा कि हम खाए क्या भाई, कुछ खाने के लिए है ही नहीं, ना तो पैसा है, कुछ नहीं है, है कि नहीं। इसके अलावा अभी इन सब का खर्चा चलाने के लिए, जो आप ये महल देख रहे हैं, इन सब का खर्चा चलाने के लिए राजा ने क्या कर दिया, कर बढ़ाना का फैसला ले लिया कि हम तो टैक्स बढ़ाएंगे, लोगों से ज़्यादा पैसा लेंगे, लोग पहले से भूख से मर रहे, उनसे ज़्यादा और टैक्स लोगे क्या, है कि नहीं। तो टैक्स उनसे ले लिया, तो कर बढ़ाने का निर्णय लिया। इससे क्या जनता और ज़्यादा गुस्सा हो गई कि भाई ये क्या हो रहा है, हम पहले से भूख के हैं और राजा क्या कर रहा है, टैक्स पर टैक्स बढ़ाते जा रहा है। किसान भी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया। अभी देखिए जो ब्रिटेन के खिलाफ युद्ध किया था किसने, फ्रांस ने अमेरिका के साथ मिलकर तेरह उपनिवेशों को छुड़ाने के लिए, उस युद्ध के कारण फ्रांस में 10 अरब लिवीवे का कब्जा हो गया। जो लिवीवे है ये फ्रांस की पहले की करेंसी थी, मुद्रा थी। देखिए आप देख सकते हो लिवीवे, ये फ्रांस की क्या थी, मुद्रा थी जो पहले चलती थी, उसके बाद खत्म कर दिया गया, इसको भी नई मुद्रा है, ठीक है ना। तो 10 अरब लिवीवे का क्या था, कब्जा पहले से था। और जो 2 अरब का कर्जा उनके बाप दादा ने किया था वो तो किया ही था। अभी जो जितना कर्जा बढ़ गया था और जो कर्जा देने वाले लोग थे उन्होंने क्या कहा कि भाई हम तो अभी तो सीधा 10% इंटरेस्ट लेंगे, ब्याज ज़्यादा लेंगे, है कि नहीं। तो इसके कारण जो बहुत ज़्यादा बजट था ना फ्रांस का, वो कर्जा चुकाने में ही चला जाता था। तो इनके सामने इस प्रकार से एक आर्थिक संकट भी पैदा हो गया। इसके अलावा कुछ बुद्धिगत कारण भी थे, इंटेलेक्चुअल कारण भी थे। वो क्या क्या था देखिए, देखिए ऐसा नहीं था कि वहां के किसानों ने उन पर जो अन्याय होता था, अत्याचार होता था, उन्होंने कभी आवाज़ नहीं उठाई। आवाज़ उठाई थी, उन्होंने पहले भी विद्रोह किए थे, लेकिन उनके कारण कुछ बुनियादी बदलाव नहीं आ सका। क्यों नहीं आ सका? क्योंकि उनके पास सामाजिक और आर्थिक साधन नहीं थे, नहीं थे।
वो लोग इतने पढ़े लिखे नहीं थे, उनके पास ज़्यादा पैसा ही नहीं था, तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। थोड़ा सा चिल्लाते थे, राजा सेना भेजता था, दबा देता था उनको, तो ये हो रहा था। लेकिन अठारहवीं सदी में क्या हुआ कि भाई साहब अठारहवीं सदी में कुछ पढ़े लिखे लोग आने लगे, जो तीसरे असर्ट्स के जो शिक्षित समूह थे, जो पैसों वाले थे, जो तीसरे असर्ट्स के लोग थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, अभी उन्होंने जिम्मेदारी उठा ली कि भाई हम विद्रोह करेंगे, आप एक साइड बैठो, विद्रोह कौन करेंगे, हम करेंगे। जो पढ़े लिखे लोग थे, जो समृद्ध लोग थे, पैसों वाले लोग थे वो, ठीक है ना। तो देखिए अठारहवीं सदी में एक और वर्ग उभर के आया। कौन सा वर्ग? मध्यम वर्ग जो था वो बड़ा ही जल्दी उभर के आ गया। उस वर्ग ने क्या किया कि भाई वो समुद्र पार व्यापार करते थे, ठीक है ना, वो दूसरे देशों से जाते थे, वहां से ऊन और रेशमी कपड़ा खरीद के लाते थे, अपने यहाँ पे लाके जो पैसों वाले लोग थे, जो राजा था उसको बेचते थे और मोटा पैसा कमाते थे। इस कारण वो लोग धनी हो गए थे, उनके पास पैसा हो गया था। तो एक तरफ से ये लोग आर्थिक रूप से मजबूत हो गए थे, ठीक है, और सामाजिक तो पढ़े लिखे जो उन, उन, उनमें थोड़ी सी जो है पढ़ लिखने के कारण उनमें जागरूकता भी आ गई थी, ठीक है। अभी जो मध्यम वर्ग था ना, इसमें एक तो व्यापारी आते थे, बाकी जो प्रशासनिक अधिकारी थे, जो प्रशासन की जो राजा के यहाँ पे काम करते थे वो आते थे, और वकील वगैरह ये सब आते थे मध्यम वर्ग में, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए पढ़े लिखे और पैसा दोनों हो गया, तो लोग अभी थोड़ा दिमाग चलाएंगे। तो उन्होंने क्या, जो मध्यम वर्ग के लोग थे उन्होंने क्या सोचा कि भाई कुलीन वर्ग को, जो फर्स्ट असर्ट्स है, सर्च वगैरह को विशेष अधिकार क्यों? विशेष अधिकार जन्मता नहीं होने चाहिए। किसी कोई पैदा होती उसको विशेष अधिकार दे दोगे क्यों भाई, क्या किया उसने, उसको दोगे? नहीं देने चाहिए। और जो सामाजिक हैसियत है, जो समाज में किसी का दबदबा है, वो उसकी योग्यता के आधार पर होना चाहिए कि भाई वो कितना पढ़ा लिखा है, कितना पैसा है, सामाजिक योग्यता के आधार पर उसकी समाज में हैसियत फिक्स करनी होगी। तो एक तरह से देखिए इनके पास पैसा धीरे धीरे होने लगा, धीरे धीरे लोग पढ़ने लगे। और उसी अट्ठाईसवीं सदी में जो पढ़े लिखे लोग थे ना, वो जॉन लॉक, रूसो और मॉन्टेस्क्यू के जो विचार थे उनसे प्रेरित होने लगे। जो स्वतंत्रता, सम, समान नियम, समान अवसर के जो सिद्धांत थे, जो कि जॉन लॉक और रूसो के जो सिद्धांत थे, उनसे लोग प्रेरणा ले, लेने लगे। लोगों को समझ में आया कि भाई हाँ हम भी है, हमारे भी समान अधिकार है, हमें भी स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। देखिए जॉन लॉक ने, ये कौन है, ये जॉन लॉक है, ठीक है ना, इसने एक बुक लिखी थी टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट। इसमें इसने क्या कहा कि भाई जो राजा है ना, रा, जो राजा कहता है कि भाई मुझे तो भगवान ने भेजा है, देवी ने भेजा है, और जो निरंकुश राजा है, भाई ये जो ये सिद्धांत एकदम गलत है। ऐसा कैसे हो सकता है भाई कोई किसी को, भगवान क्यों किसी का बुरा चाहेगा, भगवान तो सब एक समान है ना। आप भगवान भेज रहे हैं किसी राजा का, वो आके एकदम सब पे अत्याचार कर रहा है, सबको चला रहा है, पैसा ले रहा है, ऐसा क्यों? तो जॉन लॉक ने सिद्धांत को, जो देवीय सिद्धांत था कि राजा भाई जो है वो भगवान ने भेजा है, इस सिद्धांत को एकदम ही नकार दिया। इसके बाद कौन आया? रूसो आया। रूसो ने क्या कहा कि भाई पीपल सॉवरेनिटी, मतलब कि जनता का संप्रभुत्व होना चाहिए। सरकार जो है वो सामाजिक, मतलब जनता और राजा मिलके बीच में एक अपना अनुबंध करेंगे, इस बेस पे एक सरकार बननी चाहिए। मतलब कहने का मतलब यही था कि सरकार एक जनता द्वारा बनाई गई होनी चाहिए। इसके बाद कौन है, मॉन्टेस्क्यू आ गया। मॉन्टेस्क्यू के विचारों से भी लोग ज्यादा प्रभावित होने लगे। इसने क्या एक बुक लिखी थी, the spirit of the law. इसमें इसने क्या कहा कि भाई जो सरकार है ना, अभी क्या होता था कि भाई राजा ही न्याय करता था, राजा ही कानून बना, जो कहता था राजा ही करता था सब। लेकिन मॉन्टेस्क्यू ने क्या कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अभी भाई विधायिका अलग होनी चाहिए, कार्यपालिका अलग होनी चाहिए और न्यायपालिका अलग होनी चाहिए, तीनों अलग अलग। कार्यपालिका अपना काम करेगी, न्यायपालिका अपना काम करेगी, विधायिका अपना काम करेगी, तीनों के लिए अलग अलग सिस्टम होना चाहिए। अभी लोग जो पढ़े लिखे थे, अभी इनके विचार से धीरे धीरे सहमत होने लगे, लोग पढ़ने लगे, है कि नहीं। अभी इनके जो अखबार आते थे, उस समय तो प्रेस सिस्टम आ गया था, इनकी बुक्स आती थी, लोग पढ़ते थे। जैसे कि अपने भारत में कोई न्यूज़पेपर पढ़ता है ना, देखिए लोग न्यूज़पेपर पढ़ते थे, एक इसको सुना रहा है, इसको पढ़ के सुना रहा है, उसी प्रकार से फ्रांस में उस समय सलोन चलती थी। सलोन मतलब कि देखिए ये आदमी है, न्यूज़पेपर में कोई आर्टिकल लिखे, बुक पढ़ रहा है ये, अभी बाकी जो बहुत से लोग हैं वो सब ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं, इनको कुछ समझ में आता नहीं, ये आदमी पढ़ा लिखा है, ये सबको इनके विचार पढ़ के सुना रहा है, तो सभी लोग धीरे धीरे इन्फ्लुएंस हो गए, इनके विचार से सहमत हो गए, सोच रहे, समझ रहे हैं, है कि नहीं। तो लोगों में धीरे धीरे पैसा होने लगा, समाज जो थोड़ी बहुत समझ थी वो भी विकसित होने लगी, लोग जो थे अपने अधिकारों को जानने लगे, समानता की बात करने लगे, है कि नहीं। तो इस प्रकार से जो फ्रांस की क्रांति का जो पूरी एक भूमिका थी वो लिखी जा चुकी थी। अभी बात थी तो सिर्फ देवी थी फ्रांस की क्रांति होने की। फ्रांस की क्रांति की शुरुआत कैसे हुई, the outbreak of the revolution. यहां पे देखिए, यहां पे कुछ महत्वपूर्ण तिथियां लिखी हुई है जहां से हमको पता चलता है कि कौन सी घटना कौन से सन में हुई थी। तो 1774 के बारे में हम पहले से ही पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं। तो आज हम पढ़ेंगे यहां पे 1789 पे, जहां पे जो बालिस्तीन का किला था वहां पर किस प्रकार से अटैक हुआ, लोगों ने किस प्रकार जाकर वहां पर धावा बोला, कैसे वहां की जो सामंती व्यवस्था थी उसको उखाड़ के फेंक दिया, कैसे वहां की जो चर्च की जमीन थी कैसे लोगों ने अपने पास अपने कब्जे में ले ली। इस प्रकार से आज हम सब कुछ पढ़ने वाले हैं। देखिए फ्रांस की क्रांति होने का जो महत्वपूर्ण कारण था उसमें एक महत्वपूर्ण कारण यह भी था कि वहां का जो राजा था लुई सोलह, वो चाहता था कि भाई जनता पर टैक्स बढ़ा दिया जाए। टैक्स क्यों बढ़ाना है? क्योंकि फ्रांस पे बहुत ज्यादा कर्जा हो गया था। कर्जा होने के कारण वहां का जो बजट था बहुत ही असंतुलित, डगमगा गया था बजट। अभी कर्जा भी चुकाना है, बजट को भी संतुलित करना है, तो इसीलिए लुई सोलह चाहता था कि टैक्स को बढ़ा दिया जाए। अभी देखिए वहां पे एक अच्छी बात यह थी कि अगर फ्रांस में टैक्स को बढ़ाना है तो टैक्स को बढ़ाने के लिए राजा अकेला फैसला नहीं लेगा, बल्कि उसको एसेट्स जनरल की मीटिंग बुलानी पड़ेगी। अभी एसेट्स जनरल क्या है, तो एक प्रकार की राजनीतिक संस्था है जिसमें तीनों वर्ग के फर्स्ट एसेट्स, सेकंड एसेट्स और थर्ड एसेट्स, तीनों वर्ग के प्रतिनिधि होते हैं। वहां पे सब लोग मिलकर चर्चा करते हैं, फिर किसी भी बात पर जो है फैसला लेते हैं। हालांकि जो राजा कहता है वही फैसला होता है। तो ये थी, ये था असेट्स जनरल। तो देखिए असेट्स जनरल की जो लास्ट टाइम मीटिंग हुई थी, अंतिम बार सोलह सौ चौदह में मीटिंग हुई थी। अभी टैक्स बढ़ाने के लिए लुई सोलह मीटिंग बुला रहा था पांच मई सत्रह सौ नवासी को। तो इसमें जो है तीनों वर्ग के प्रतिनिधि आते थे और ये एसेट्स जनरल की मीटिंग इस बार रखी गई थी व्यवसाय के महल में। ये जो है ये महल व्यवसाय का महल है, इसी महल में यहाँ पर जो है मीटिंग हो रही है। तो इसमें फर्स्ट असेट्स के तीन सौ प्रतिनिधि है, सेकंड के तीन सौ प्रतिनिधि है और थर्ड के छह सौ प्रतिनिधि है, क्योंकि थर्ड की जनसंख्या भी ज़्यादा थी। लेकिन थर्ड में किसान नहीं आ सकता, जो गरीब है वो नहीं आ सकता, महिलाएं नहीं आ सकती, कोई नहीं आ सकता। बस थर्ड असेट्स के वही लोग इस मीटिंग में भाग लेंगे जिनके पास पैसा है, जो पढ़े लिखे हैं, वही लोग इसमें भाग ले सकते थे। बाकी गरीब किसान वो तो उनको अलाउड भी नहीं था इस महल में आना, ठीक है ना। लेकिन जो गरीब थे, किसान थे, महिलाएं थी, उनकी बातों को सुना गया। उनकी बातों को इस मीटिंग में रखने के लिए ये जो छह सौ प्रतिनिधि थे, ये करीबन चालीस हजार पन्नों का सुझाव लेके आए थे, शिकायतें लेके आए थे उस मीटिंग में, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे बैठे हुए असेट्स वन और यहाँ पे बैठे हुए असेट्स टू, तीन सौ तीन सौ यहाँ पे बैठे हुए, बाकी ये, ये दोनों बैठे हुए, ये जो दोनों है ये दोनों बैठे हुए, इनके प्रतिनिधि दोनों के बैठे हुए, लेकिन असेट्स तीन के प्रतिनिधि जो है यहाँ पे खड़े हुए, देखिए यहाँ पे खड़े हुए हैं, ठीक है। यहाँ का एक सामान्य नियम यह था कि भाई सभी लोग एक ही मत में फैसला देंगे। एक ही मत में मतलब अगर राजा ने बोला कि भाई हाँ ये करना है तो सभी लोग हाँ भरेंगे, हाँ हाँ करेंगे करेंगे, इस प्रकार से सबको हाँ भरना था। लेकिन इस बार तो भाई थर्ड असेट्स था, वो थोड़ा समझदार हो चुका था। उसने क्या कहा कि इस बार ऐसा नहीं करेंगे, बल्कि हर किसी को एक एक मताधिकार देंगे। जैसे लोकतंत्र में होता है ना, हर कोई वोट देता है, इस प्रकार से सबको वोट देने का अधिकार देंगे। सब अपना अपना वोट, टैक्स बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना, इस मामले में देंगे। तो भाई ये तो राजा को कतई मंजूर नहीं था कि ऐसे कैसे भाई जो परंपरा चली आई है उस परंपरा से ही होना चाहिए। अभी जो है थर्ड असेट्स अड़ा हुआ है कि नहीं भाई हम तो वोट के सिस्टम से ही चलेंगे, हम तो मताधिकार के सिस्टम से ही चलेंगे। तो अभी राजा मान नहीं रहे, तो अभी जो थर्ड असेट्स वाले थे ना, ये जो लोग, ये यहाँ से उठे और इस सभा का बहिष्कार करके निकल गए बाहर। बाहर निकल गई, सभा का बहिष्कार कर दिया, वहां पे फिर कोई निर्णय हुआ नहीं। इसके बाद बीस जून की घटना हुई। बीस जून के दिन क्या हुआ देखिए, बीस जून के बाद ये जो, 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 जो ये थर्ड असेट्स के लोग थे ना, ये यहाँ पे जो ये व्यवसाय का महल था, उसी व्यवसाय के महल में एक टेनिस कोर्ट था। क्या था? टेनिस कोर्ट था। उस टेनिस कोर्ट में सभी लोग आके मिले। कौन से? थर्ड असेट्स के लोग आके सभी लोग मिले उस, उस टेनिस कोर्ट में। अब इस टेनिस कोर्ट में आके सभी ने क्या कहा कि भाई हम फ्रांस के प्रतिनिधित्व करेंगे, और इन्होंने अपने आप को, इन सभी लोगों ने अपने आप को क्या कर दिया, नेशनल असेंबली घोषित कर दिया कि भाई हम आज से यहाँ की नेशनल असेंबली है, अब हम ही संविधान बनाएंगे। और इन्होंने क्या किया, यहाँ पे आके शपथ ले ली। क्या शपथ क्या ली कि जब तक हम सम्राट की शक्तियों को कम करने वाला संविधान नहीं आता तब तक असेंबली भंग नहीं होगी। ये लोग टेनिस कोर्ट में मिले, वहां पे मिलके इन्होंने एक असेंबली बनाई, नेशनल असेंबली, और सबने शपथ ली कि जब तक सम्राट की शक्तियों को कम करने वाला संविधान नहीं आ जाता तब तक ये असेंबली भंग नहीं होगी। और इस सभा का, इस जो ये जो सभा चल रही है, देखिए यहाँ पे एक आदमी खड़ा है, ये सबको क्या शपथ दिला रहा है, सबको कसम खिला रहा है, ठीक है ना। तो इस टेनिस कोर्ट में जो सभा हुई उसका प्रतिनिधित्व कौन कर रहे थे? मिराब्यो। ये है ये है मिराब्यो, ये जो है कुलीन वर्ग से आते थे, लेकिन इस प्रकार की सामंती व्यवस्था के खिलाफ थे। इन्होंने पत्रिका निकाली थी और यहाँ पे इसने बहुत ही जोरदार भाषण भी दिया था, ठीक है ना। और इसका और इस सभा का दूसरा प्रतिनिधि कौन था? आबेशिये। आबेशिये जो था वो पादरी वर्ग से था, मतलब फर्स्ट असेट से था। और इसने एक बुक लिखी थी या पैम्पलेट छपवाए थे, what is the third assets, की थर्ड असेट्स क्या है, इसने एक इस प्रकार की बुक या फिर पैम्पलेट छपवाए थे। अभी देखिए ये जो है ये सेकंड असेट्स से है, ये जो है फर्स्ट असेट से है, ये पहला असेट्स है, ये सेकंड असेट्स है, लेकिन दोनों मिलकर किसका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं? थर्ड असेट्स का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। अभी जो है यहाँ पर नेशनल असेंबली बन चुकी है। अभी नेशनल असेंबली जो है वो संविधान बनाने का काम कर रही है। एक तरफ संविधान बन रहा है, दूसरी तरफ जनता जो है वो गुस्से से लाल होती गई है, जनता जो है पूरे आंदोलन के मूड में आ चुकी है। और वहीं पर दूसरी ओर क्या हो रहा है कि दूसरी ओर कड़ाके की ठंड पड़ गई, बहुत ज़्यादा उस समय ठंड पड़ गई थी। और ठंड पड़ने के कारण जो है वहाँ की जो फसल थी ना, फसल पूरी की पूरी खराब हो चुकी थी। और फसल खराब होने के कारण भाई जब फसल ही नहीं हुई तो जो खाने पीने की वस्तु होती है उसकी कीमतें तो बढ़ जाएगी। तो वहाँ की जो मुख्य खाने की वस्तु थी पाव रोटी, उसकी जो कीमत थी वो आसमान छूने लगी, बहुत ज़्यादा उसकी कीमतें बढ़ गई। अभी जब कीमतें बढ़ गई तो कीमतें बढ़ने के कारण जो बेकरी के जो मालिक थे ना, जो पाव रोटी बेचते थे, बना के बेचते थे, जो बेकरी के मालिक थे, उन्होंने उस पाव रोटी की जमाखोरी करना स्टार्ट किया कि पहले हम जमा करके रखते हैं, जब और ज़्यादा पैसा आएगा, जब और ज़्यादा प्राइस बढ़ेगी तब बेच देंगे। जैसे भी लॉकडाउन बहुत से लोगों ने किया ना कि भाई खाने की जब पहले से जमाखोरी कर ली कि जमा करके रखा, जब बहुत ज़्यादा भाव बढ़ा तब बेच दिया। तो वो जमाखोर लोग होते, क्या होते, जमाखोर भी होते, ठीक है ना। तो जो बेकरी के मालिक थे उन्होंने पाव रोटी की जमाखोरी करना स्टार्ट कर दिया। अभी यहाँ पे बेकरी के आगे लंबी लंबी लाइन लगी है महिलाओं की, सब पाव रोटी के लिए लंबी लंबी लाइन लगी है। एक तरफ गुस्साई भीड़ है और दूसरी तरफ जो महिलाओं की लाइन लगी थी, गुस्साई औरतों ने जो बेकरी की दुकान थी उस पर भी धावा बोल दिया। और दूसरी तरफ क्या हो रहा है कि भाई जो सम्राट था लुई सोलह था, उसने पेरिस में, जो पेरिस फ्रांस की राजधानी थी, उस पेरिस में अपनी सेना को जाने का आदेश दे दिया। तो एक तो पहले से लोग बड़े गुस्से में है, एकदम बहुत टेंशन में, खाने को कुछ मिल नहीं रहा है। दूसरी ओर से लुई सोलह ने पेरिस में सेना को भेज दिया। तो लोगों को लगा कि भाई ये जितने आंदोलनकारी है उन आंदोलनकारियों को निपटाने के लिए लुई सोलह ने सेना भेजी है, मतलब कि सबकी सबको हत्या करने के लिए लुई सोलह ने सेना भेजी है, तो लोग और ज़्यादा गुस्से में आ गए। तो जैसे ही सेना ने प्रवेश किया, उसी जो भीड़ थी, गुस्से में जो भीड़ थी, उस गुस्से भीड़ ने चौदह जुलाई को ही क्या किया, बास्तिल पर धावा बोल दिया। ये देखिए, ये जो है ये बास्तिल का किला है। इस बास्तिल के किले पर गुस्सा भीड़ ने धावा बोल दिया। ये इस अच्छा इस बास्तिल के किले पर ही धावा क्यों बोला? क्योंकि बास्तिल जो था पहले सम्राट का महल हुआ करता था, लेकिन वहां पे बहुत से लोगों को सजा दी गई, वहां पे बहुत से लोगों को रखा जाता था, बहुत से जो जो जो, जो गुनहगार थे, हालांकि वो सम्राट की नज़र में गुनाहगार थे, लेकिन जो गुनहगार थे वहां पे उनको रखा जाता था। तो एक तरह से लोगों को लगता था कि यही जड़ है सारे फसाद की, इसको ही तोड़ दो। तो गुस्साई भीड़ ने इस बास्तिल के किलों को ही तोड़ दिया और एक एक ईंट निकाल निकाल के लोग अपने साथ लेके गए, ताकि लोगों को ये लगे कि हाँ हमने भी इसको तोड़ने में अपनी जान जोखिम में डाली थी, तोड़ा, हमने भी कुछ अच्छा काम किया। इसकी एक एक ईंट जाके लोगों ने ली, जाके बेची इस बास्तिल के किले की। ये कब हुई? चौदह जुलाई की घटना है ये, ठीक है ना। नेस्ता नाबूद कर दिया बास्तिल के किले को। देखिए यहाँ पे सब लोग जा रहे हैं, यहाँ पे तोड़ दिया बास्तिल के किले को। अब यहाँ पे देखिए मैप दिया हुआ है, इस मैप से जितने सामंत थे ना वो लोग जान बचा बचा के दूसरे देशों में भाग गए। जैसे यहाँ पे आपको नीदरलैंड दिख रहा होगा, है कि नहीं, यहाँ पे आपको स्विट्जरलैंड दिख रहा होगा, दूसरे पड़ोसी देशों में जाके जो है लोग छिप गए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो भीड़ थी, मान लीजिए ये जो है यहाँ पे भीड़ है, ठीक है ना। अभी इस भीड़ ने एकदम से यहाँ पे जो है जाके, जैसे ही लोगों को पता चला भीड़ यहाँ से यहाँ से ऐसे भागने लगी और चारों ओर जाके जो है भीड़ ने धावा बोल दिया और जाके टूट पड़ी एकदम कहाँ पे, बास्तिल के किले पे। और जितने सामंत थे ना उन सामंतों के घर पे भी भीड़ जा पहुंची और वहां पे जो खाने पीने की वस्तु मिली वो सब उठा के लेके आ गई। तो सामंत जो थे बहुत ज़्यादा डर गए, जो कुलीन वर्ग था बहुत ज़्यादा डर गया और वो अपनी अपनी जान बचा के कैसे जैसे करके दूसरे देशों में जाके भाग के भाग गए और वहां पे जाके बस गए, ठीक है ना। तो ये हो गई बास्तिल की घटना। अभी देखिए पहले से कुलीन वर्ग डरा हुआ है, अभी जो लुई सोलह है राजा है वो भी डर गया है, लोगों को विद्रोह स्वभाव देख के जो है डर गया है। प्रजा की शक्ति का अनुमान लगाया लुई सोलह को, लग गया कि प्रजा बहुत शक्तिशाली है, भाई ये बास्तिल के किले का एक इतना टुकड़ा तक नहीं रखा, मेरी क्या हालत करेंगे जब अपने यहाँ पे आ गई जनता। तो तो इसने लुई सोलह ने जो नेशनल असेंबली थी उस नेशनल असेंबली को क्या दे दी, मान्यता दे दी और कहा कि भाई हाँ तुम संविधान बनाओ, जो संविधान होगा हम मानेंगे। तो नेशनल असेंबली ने सत्ता पर संविधान का अंकुश लगाया कि भाई अब से जो सत्ता चलेगी, जो शासक होगा उस पर संविधान रहेगा, पहले संविधान उसके बाद शासक, शासक को संविधान की बात माननी पड़ेगी। तो संविधान वहां पे लागू हो गया। चार अगस्त सत्रह सौ नवासी रात को जो टैक्स होता था, कर होता था, कर कर्तव्य में बंधने वाली सामंती व्यवस्था का उन्मूलन कर दिया कि अब से ऐसा कुछ नहीं होगा, न टैक्स देना न टैक्स देना, लेकिन सबको एक जैसा टैक्स देना, सब सबके लिए लिमिट बांध दी गई टैक्स की, ठीक है ना। इसके बाद जो पादरी वर्ग था उस पादरी वर्ग के जो विशेषाधिकार थे उनको भी छीन लिया गया। जो धार्मिक कर जो लेता था टाइड, जो पादरी वर्ग एक तो दस प्रतिशत टैक्स लेता था टाइड, उस टैक्स को भी उन्होंने बंद कर दिया कि आपसे कोई धार्मिक कर बिल्कुल भी नहीं लेगा। और जिनको विशेषाधिकार मिले हुए तो उस विशेषाधिकार को भी छीन लिया गया। और जो चर्च के पास जितनी जमीन थी ना, भूमि, उस भूमि को भी सरकार के हाथ में ले लिया गया। करीबन 20 अरब लीवे की भूमि, कितनी ज्यादा भूमि होगी, 20 अरब लीवे की संपत्ति को उस सरकार ने क्या किया, जब्त कर लिया। तो अभी यहाँ पे किसका शासन आया, संविधान का शासन आया। जो राजतंत्र था उसको उखाड़ के फेंक दिया और यहाँ पे भी आ गया संविधान का शासन। अभी यहाँ पे यहाँ पे देखिए कि संविधान किस हिसाब से बनाया गया, कौन कौन से वहां पे तथ्य रखे गए थे संविधान में। तो देखिए सत्रह सौ इक्यानवे में जो है संविधान का प्रारूप तैयार किया गया और इसका उद्देश्य क्या था कि जो शक्तियां है ना, जो शासक के पास, जो राजा के पास शक्तियां है, वो शक्तियां सीमित होनी चाहिए, उन शक्तियों पर अंकुश होना चाहिए और शक्तियां एक हाथ में नहीं, केंद्रीकृत शक्तियां नहीं होनी चाहिए, विभाजित शक्तियां होनी चाहिए। न्याय कोई और करेगा, कानून कोई और बनाएगा, तो इस प्रकार शक्तियां जो है वो विभाजित होनी चाहिए। तो संविधान ने क्या इसके लिए जो है योजना बनाई, क्या प्रारूप तैयार किया, तो देखिए न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका को तीनों को अलग रखा कि भाई न्याय करने का काम किसी और का, कार्य करने का काम किसी और का और, और जो है कानून बनाने का काम किसी और का, ठीक है ना। और देखिए क्या किया, देखिए विधायिका में यहाँ पे देखिए लोगों को अभी वोट देने का अधिकार भी मिला, लेकिन यहाँ पे महिलाओं को वोट देने का अधिकार बिल्कुल नहीं मिला। अब देखिए यहाँ पे जो है सक्रिय नागरिक वोट दे सकते बट निष्क्रिय नागरिक वोट नहीं दे सकते। सक्रिय नागरिक कौन है? जो जिनको मताधिकार प्रदान है, जो मत दे सकते वो है सक्रिय नागरिक, ठीक है ना। ये दो दशमलव आठ करोड़ की जनसंख्या में लगभग चालीस लाख लोग थे जो वोट दे सकते थे, मतलब कि करीबन 25 से 30 परसेंट लोग थे जो सक्रिय नागरिक थे जो वोट दे सकते थे। और उनकी उम्र जो है वो 25 वर्ष पूरी होनी चाहिए, वही लोग वोट दे सकते थे। और वो कम से कम तीन दिन जितनी मजदूरी करते हैं उतना वो टैक्स देते हो, मतलब कि तीन दिन मजदूरी करके जितना पैसा मिलता है उस पैसों को जो टैक्स में दे सकता है वही लोग वोट दे सकते हैं, गरीब लोग वोट नहीं दे सकते। यहाँ पर भी गरीबों को तो वोट का अधिकार मिला नहीं ना, जो टैक्स नहीं दे सकता वो वोट नहीं दे सकता, यहाँ पे ऐसा सिस्टम था। अभी देखिए तो ये अभी जो निष्क्रिय नागरिक, कौन है निष्क्रिय नागरिक? तो मताधिकार प्राप्त इनको नहीं था। तो ये जो थे वो करीबन 30 लाख पुरुष, महिला, बच्चों और 25 वर्ष से कम उम्र के लोग थे जो टैक्स नहीं दे सकते थे, वो लोग थे, ठीक है ना। अभी जो सक्रिय नागरिक है वो क्या करते थे, उनके स्थान के जो जो लोग निर्वाचन के लिए खड़े हुए हैं उनको वोट देते थे और करीबन पचास हजार निर्वाचक पुरुष चुने जाते थे। यहाँ पे महिलाएं नहीं थी, सिर्फ और सिर्फ कौन थे? आदमी थे, पुरुष को ही चुना जाता था, महिलाएं नहीं, बिल्कुल नहीं महिलाएं, है कि नहीं। अब ये जो पचास हजार पुरुष है ना, अभी ये क्या करते थे, अपने में से नेशनल असेंबली के सदस्य चुनते थे। कितने? सात सौ पिस्तालीस सदस्य चुनते थे। और ये जो सक्रिय नागरिक है यही जो है न्यायपालिका के लिए सारे जो है वोटिंग सिस्टम करते थे, सारे जज वगैरह को यही चुनते थे, ठीक है। अभी जो ये विधायिका है, ये जो है नेशनल असेंबली है। अभी जो नेशनल असेंबली है वो क्या करेगा, ये जो उनके मंत्री है, मंत्रियों पे नियंत्रण रख सकता है, लेकिन मंत्री इन पे नियंत्रण रख नहीं सकते। नेशनल असेंबली जो है वो सम्राट पे नियंत्रण रख सकती है, लेकिन सम्राट जो है इन पे नियंत्रण नहीं रख सकता। तो कार्यपालिका में देखिए, कार्यपालिका में कौन आया, सम्राट आया और मंत्री आ गए। विधायिका में कौन आ गए, जो लोगों द्वारा निर्वाचक मंडल चुना गया है वो आ गए, ठीक है ना। अभी देखिए, वोट देने का अधिकार किसको था, जो जो सक्रिय नागरिक है उनको ही वोट देने का अधिकार था। लेकिन अगर किसी को निर्वाचक मंडल में जाना है, किसी को अगर नेशनल असेंबली में जाना है, तो उसको हाई टैक्स पेयर होना पड़ता था, मतलब बहुत ज़्यादा उसको टैक्स दे, देना पड़ता था, तभी जाके वो वोट में खड़ा हो सकता है। यहाँ पर जो सारी बात हुई, ये सारी बात जो हुई वो आदमियों की हुई, पुरुष की हुई, मेंस की हुई। तो यहाँ पे महिलाएं कहा गई, यहाँ पे महिलाओं की बात हुई नहीं। भाई महिलाओं ने भी तो क्रांति में सहयोग दिया था, महिलाओं को कहा गया वोट का अधिकार। देखिए यूरोप में या किसी भी देश में ना, जब संविधान बना तो सबसे पहले महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं दिया, जो बड़े बड़े लोग हैं उनको ही वोट देने का अधिकार दिया गया था। अपना भारत देश एकमात्र ऐसा देश है, जब संविधान बना तो उसी संविधान के साथ ही देश में सभी महिलाओं पुरुष को व्यक्तिगत वोट देने का अधिकार मिल गया था। तो बड़ा महान देश है अपना भारत। ऐसा सिस्टम किसी और देश में नहीं था। उसमें अलग अलग चलो अभी पहले आदमियों को दिया फिर महिलाओं को देंगे, ऐसा वहाँ पर सिस्टम था। वहाँ पर इनकम के हिसाब से भी इस प्रकार से बहुत बहुत कुछ होता था, लेकिन भारत में ऐसा बिल्कुल नहीं था। सबको एक साथ वोट देने का अधिकार था, चाहे वो एक रुपया कमाता हो या एक करोड़, ठीक है ना। तो देखिए सत्रह सौ इक्यानवे में जो संविधान ने कानून बनाने का अधिकार दे दिया, मतलब कि जो ये नेशनल असेंबली बनी थी ना, जो छह सौ प्रतिनिधि वहां से गए थे सभा से उठ के, उन्होंने जाके टेनिस कोर्ट में नेशनल असेंबली बनाई थी, उन्होंने ये संविधान बनाया है। अभी यहाँ पर नेशनल असेंबली हो जाएगी भंग और संविधान को दे दिया अधिकार कानून बनाने का कि अब भाई जो कानून बनेगा वो संविधान के हिसाब से ही कानून बनेगा। और कानून बनाने का अधिकार किसको दे दिया, नेशनल असेंबली, ये जो नेशनल असेंबली है इसको सौंप दिया, ठीक है ना। अभी आगे देखिए, जो संविधान बना तो संविधान के लिए घोषणा पत्र भी बनाया गया। मतलब कि भाई संविधान क्यों बनाया गया, क्योंकि वहां पर सभी लोगों को समान अधिकार मिल सके, सभी को अधिकार कोई छीन न सके, ठीक है ना। तो जैसे ही संविधान बना तो संविधान बनने से पहले वहां पे पुरुष एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र भी जारी किया गया था, जिसमें लोगों को क्या क्या अधिकार है वो सब अधिकार यहाँ पे देखिए, आप देख सकते हो बहुत से अधिकार लिखे हुए लोगों को कौन कौन से अधिकार है वो यहाँ पे है। या, ये आपको यहाँ पे एक महिला दिख रही होगी, ये जो महिला है इसको कानून की देवी कहते हैं फ्रांस में, जैसे अपने यहाँ पे होती है ना वो आंख में पट्टी बांधी हुई कानून की देवी, तो ये है फ्रांस की कानून की देवी। और यहाँ पे जो है इन्होंने अधिकार लिखे कि भाई देखो मानव के जो मन, जो मनुष्य है उसके लिए क्या क्या अधिकार होने चाहिए। यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, वीडियो को पॉज कीजिए, यहाँ पे देखिए सत्तर अधिकार है, नहीं हाँ यहाँ पे आप इन अधिकारों को पढ़ सकते हो, ठीक है ना। तो ये अधिकार घोषणा पत्र जारी किया गया और इसी के आधार पर अधिकार मिलते हैं। तो यहाँ पे जो जीवन के अधिकार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार और कानूनी बराबरी के अधिकार को नैसर्गिक एवं अहरण्य अधिकार के रूप में स्थापित किया गया कि भाई ये जो अधिकार है ये नैसर्गिक है, जन्मते ही ये अधिकार सभी को मिल जाने चाहिए और इसके अलावा इन अधिकारों को कोई भी छीन नहीं सकता। और इन अधिकारों की रक्षा कौन करेगा? जो बैठा हुआ राजा है, उसकी जिम्मेदारी है, उसका मूल कर्तव्य है कि मानव के इन अधिकारों की रक्षा करे। फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन कैसे हुआ और गणतंत्र की स्थापना कैसे हुई? France abolish monarchy to become republic, कैसे हुआ ये भी? फ्रांस एकदम जो जहां पे मोनार्की थी, राजा का शासन था, राजशाही थी, वो वहां से हट के गणतंत्र वाला देश कैसे बन गया? देखो फ्रांस में दिन प्रतिदिन खाने के भाव बढ़ते जा रहे थे, चाहे पाव रोटी हो या कुछ भी, हर प्रकार के खाने के भाव जो है बढ़ते ही जा रहे थे। तो भाई उससे लोग भी परेशान थे, महिलाएं भी परेशान थी। महिलाएं लंबी लंबी लाइन लगाती थी बेकरी के आगे पाव रोटी खरीदने के लिए। महिला एक दिन इतना गुस्सा हो गई, इतना नाराज हो गई, एक तो महिलाओं को उनके अधिकार नहीं मिल रहे, ऊपर से महिलाएं जो काम कर रही वो सही से हो नहीं पा रहे, पाव रोटी महिलाओं को खाने के लिए नहीं मिल रही है, तो महिलाएं लंबी लंबी लाइन लगा रही है बेकरी के सामने जाके। तो एक दिन महिलाएं हो गई गुस्से में, गुस्से में आने के कारण उन्होंने एक बहुत ही बड़ा मार्च निकाला, बहुत ही बड़ी रैली निकाली। देखिए यहाँ पे महिलाएं जो है 5 अक्टूबर सत्रह सौ नवासी को महिलाओं ने बहुत बड़ी एक रैली निकाली और ये सब महिलाएं, देखिए महिलाएं जा रही है ना, ये सब महिलाएं गई इस व्यवसाय के पैलेस में, पैलेस में जाके जाके धावा बोल दिया। देखिए यहाँ पे एक बहुत फेमस कहानी है कि यहाँ पे जो पैलेस है, पैलेस में सभी महिला जब एंटर हो रही थी तो यहाँ की जो रानी थी जिनका नाम मैरी एंटोइन था, वो बालकनी से खड़ी होकर देख रही है और अपने दासी से पूछती है, जो उनकी दासी थी, सेविका थी, उससे पूछती है कि ये सब महिलाएं यहाँ पे क्यों आ रही है? तो दासी कहती है कि इनको खाने के लिए पाव रोटी नहीं मिलती। <laughs> तो रानी हंसती है और कहती है कि अरे पाव रोटी नहीं मिली तो क्या हुआ, बोलो इनको केक खा ले। मतलब आप सोचिए कि रानी को कुछ पता ही नहीं कि केक महंगा होता है या पाव रोटी महंगी होती है या किसका क्या भाव है, कुछ उसको अता पता नहीं है, उसको अपने हिसाब से मतलब है। और राजा मजे में, रानी भी मजे में, ठीक है ना। तो यहाँ पे सब महिलाएं गई और यहाँ पे जाके राजा से कहा, देखिए पहले जो फ्रांस की जनता थी उनको क्या लगता था कि जो लुई सोलह राजा है वो क्रांति के फेवर में है, मतलब लुई सोलह चाहता है कि क्रांति हो।
तो इन सब महिलाएं गई वहां पे, यहाँ पे जाके धावा बोल दिया और यहाँ के राजा और उसके सारे परिवार से कहा कि देखिए आप अभी हमारे साथ पेरिस चलिए, जो कि फ्रांस की राजधानी है, पेरिस चल के यहाँ पे जो एक ट्यूविलिये महल है, इस महल में आप रहिए। देखिए ये कहा शानदार महल और ये कहा एकदम महल, इस छोटे से आप इस महल में आके रहिए ताकि आपको भी पता चले कि फ्रांस के लोगों की कैसी स्थिति है, वास्तविक स्थिति कैसी है, आपको पता चले। तो सभी स्त्रियां गई, यहाँ पे जो राजा था यहाँ को इसको लेके इस बहुत ही शानदार इस व्यवसाय के पैलेस से लेके इसको ट्यूविलिये के महल में लेके आ गई और अब राजा का स्थान यहीं पे बन गया, अब यहीं पे राजा रहने लग गया। अब आते हैं असल बात पे। देखिए राजा पेरिस में आके रहने तो लग गया था, लेकिन भाई राजा तो राजा था, वो, वो अपने पड़ोसी देशों से, चाहे पर्शिया हो गया या फिर जो ऑस्ट्रिया हो गया, इसके जो पड़ोसी देश देखिए ये है, यहाँ पे फ्रांस है, ये यहाँ पे ये फ्रांस है, ठीक है, यहाँ पे फ्रांस है, ये ये फ्रांस जो है, यहाँ पे ये पर्शिया है, पर्शिया से फिर ये यहाँ पे ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रिया का किंगडम है। ये जो इसके पड़ोसी देश थे ना, स्विट्जरलैंड वगैरह, इन सबसे सेटिंग करने लगे कि भाई देखो ये आप सभी मिलके ना फ्रांस पे आक्रमण करो और यहाँ और यहाँ पे जो सरकार बनी हुई है उसको मिटा दो, वापस से जो है राजा का शासन ला दो। तो इस प्रकार की इसकी जो गुप्त बातें जो है चल रही थी इस लुई सोलह की, ठीक है। प्रसा के राजा से हो गया, ऑस्ट्रिया तो इसके जो साले साहब थे, मतलब जो मैरी एंटोइन थे उसके भाई ऑस्ट्रिया के किंग थे, तो वहां पे इसकी बातें चल रही थी। अभी जो दूसरे देश के पड़ोसी देश के शासक थे ना, उनको भी चिंता थी कि यह जो फ्रांस में हुआ है कि एकदम राजा का शासन उखाड़ के फेंक दिया, कहीं हमारे यहाँ पे भी जनता ऐसा ना कर दे, तो उनको भी क्या थोड़ी बहुत चिंता थी। तो अभी ये सब लोग राजा प्लानिंग कर रहे थे कि कैसे जैसे करके फ्रांस में जाके हमला करे और वहाँ की जो सरकार है, जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, उसको उखाड़ से फेंक दे। तो ये सब प्लानिंग चल रही थी। तो लुई सोलह क्या भाई, जो पर्सा के राजा और वगैरह उन सब देशों के राजा से बात चल रही थी, पड़ोसी देशों के राजा से बात चल रही थी। पड़ोसी देश भी चिंतित थे कि भाई कहीं हमारे यहाँ पर भी ऐसी स्थिति न हो जाए। अभी क्या हुआ कि अप्रैल सत्रह सौ बहत्तर में भाई साहब, एक तो पहली बात तो ये कि भाई वहां की जो सरकार थी, जो नेशनल असेंबली थी, उसको पता चल गया कि ये लुई सोलह जो है ये मिल के हमारे खिलाफ युद्ध की चालाकी कर रहा है, ये युद्ध करा रहा है। लुई सोलह चाहता है कि भाई ये युद्ध हो जाए, है कि नहीं। तो अभी नेशनल असेंबली को भाई अभी युद्ध तो करना ही करना है, है कि नहीं। और प्रसा ऑस्ट्रेलिया भी युद्ध के लिए तैयार हो गए, जाके धावा बोल दिया, फ्रांस में युद्ध होने लगा। अभी देखिए फ्रांस के पास सेना नहीं है, बजट भी नहीं है, नई नई सरकार बनी है, तो कहां से सब आएगा। तो यहाँ पे अभी फ्रांस की गवर्नमेंट ने घोषणा की कि भाई जितने लोग हैं, जितने स्वयंसेवी है वो आएंगे, सैनिक का काम करेंगे, आके युद्ध लड़ेंगे। तो हजारों स्वयंसेवी जो है सेना में भर्ती होने के लिए आ गए। ये जो स्वयंसेवी थे वो कौन थे? सीधी सी बात है, जो किसान थे, मजदूर थे, वही तो लोग थे ना। तो हजारों लोग आ गए। अब ये जितने स्वयंसेवी युद्ध लड़ने के लिए आ रहे थे ना, इनको इससे कोई मतलब नहीं था कि हमको कहाँ युद्ध लड़ना है, किससे युद्ध लड़ना है, इससे कोई मतलब नहीं था। उनको तो बस यही लग रहा था कि जो ये युद्ध होने वाला है, ये युद्ध यू, जो यूरोपीय राजा है, जो कुलीन है, जो सामंत है, उनके खिलाफ हमको जाके जंग करनी है। इसको जनता की जंग का नाम दिया गया। अभी देखिए बहुत से लोग जा रहे हैं, एकदम लंबी लंबी लाइन लगा कि युद्ध लड़ने के लिए, है कि नहीं। तो यहाँ पे जो मार्सिले, जो एक ये जो एक मार्सिले एक शहर है, देखिए यहाँ से जो जो मार्सिले से यहाँ पे एक शहर है, आप इस मैप में देखिए ये मार्सिले शहर है। अभी यहाँ से बहुत से लोग जा रहे हैं, यहाँ पे पेरिस में आ रहे हैं युद्ध लड़ने के लिए, ठीक है ना। यहाँ से सब लोग जा रहे हैं पेरिस में युद्ध लड़ने के लिए आ रहे हैं। अभी ये कवि थे, कवि, इनका नाम था वोजेट दी लाइन। इन्होंने एक बहुत अच्छी गीत या क्रांतिकारी गीत लिखा था जिसका नाम था मार्सिले। अभी जितने भी स्वयंसेवी यहाँ मार्सिले से यहाँ पे जा रहे हैं, पेरिस में जा रहे हैं, ये सभी इस कवि का जो गाया हुआ गीत था, लिखा हुआ गीत था, क्रांतिकारी गीत था, उस गीत को गुनगुनाते हुए गाते गाते सभी लोग जा रहे हैं युद्ध लड़ने के लिए पेरिस में, ठीक है ना। तो जो मार्सिले गीत था ना, अभी शहर का नाम है मार्सिलेस, तो मार्सिलेस के लोग जाते हुए गा रहे हैं, है कि नहीं। तो अभी इस गीत का नाम मार्सिलेस से बदल के मार्सिलेस गीत हो गया, है कि नहीं। जो मार्सिले गीत था उसका नाम क्या हो गया, मार्सिलेस। और यही आगे चल के फ्रांस का राष्ट्रगान भी बन गया। तो अभी भी जो फ्रांस का राष्ट्रगान है वो मार्सिलेस है। अभी देखो एक तरफ युद्ध चल रहा है, युद्ध चलने के कारण क्या हो रहा है भाई, जनता को क्षति पहुंच रही है। सारे जो मर्द है वो तो युद्ध लड़ने के लिए गए हैं, सारे घर की जिम्मेदारी जो है महिलाओं पर आई। महिला जैसे तैसे करके अपना घर चला रही है, ब्रेड ला रही है, बच्चों को खिला रही है, खुद भी अपना जीवन पाल रही है, खेती कर रही है। और यहाँ तक कि तो कुछ महिलाएं तो वैश्यावृत्ति करने के लिए भी मजदूर हो, मजबूर हो गई थी। कुछ महिलाएं भाजी साग वाग बेचती थी और कुछ महिलाएं जो है वैश्यावृत्ति के लिए भी मजबूर हो गई थी। इस प्रकार कंडीशन जो है फ्रांस में अभी हो गई है। अभी क्या हुआ कि भाई युद्ध तो एक तरफ चल ही रहा है, अभी तक युद्ध चल ही रहा है, दूसरी तरफ जो तीसरा वर्ग था, जो तीसरा एसेट्स था ना, उसके जो अमीर लोग थे उनको वो उनको जो है राजनीतिक अधिकार मिले हुए थे, लेकिन जो तीसरे वर्ग के गरीब लोग थे, मजदूर थे, किसान थे, उसको कोई अधिकार मतलब राजनीतिक अधिकार, वोट डालने का अधिकार नहीं मिला था। जो नया संविधान बना था सत्रह सौ इक्यानवे में, उस संविधान प्रावधान क्या था कि जो तीन दिन की मजदूरी के बराबर टैक्स दे सकता है वही जाके जो है वोट दे सकता है। तो सीधे सीधे जो लोग अमीर है वही जाके टैक्स देंगे और वही जाके वोट देंगे। तो यहाँ पे जो है गरीबों के लिए कोई राजनीतिक अधिकार जो है नहीं थे। तो यहाँ पे अभी लोगों को क्या लगा, अधिकांश जनता को क्या लगा कि भाई जो क्रांति हुई है ना, इस क्रांति को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं, आगे बढ़ा के जो जिनको अधिकार राजनीतिक अधिकार नहीं मिले उनको भी राजनीतिक अधिकार लेते हैं। यहाँ पे सिर्फ बात हो रही है पुरुषों की, महिलाओं को तो अभी तक कुछ भी नहीं मिला। महिलाओं के लिए ठीक है, अभी थोड़ा सुधार हो गए थे, बाकी राजनीतिक अधिकार तो महिलाओं को मिले ही नहीं, ठीक है ना। तो अभी क्या करने लगे कि लोग जो है अलग अलग राजनीतिक क्लब बनाने लगे, मतलब क्लब जहाँ पे लोग जो है एकदम बैठ के जो चर्चा कर सके। जैसे हमारे गांव में टपरी होती है, चाय की टपरी, वहाँ पे लोग अक्सर बैठ के जो बातें बातें करते हैं, बट उस टाइम जो बड़े बड़े क्लब जो है बनने लगे। अभी उस क्लब में सरकार की नीतियाँ कैसी होगी इस पर चर्चा, ठीक है हम क्रांति करेंगे तो क्रांति के बाद हम सरकार जो आएगी उसमें उसकी नीतियाँ कैसी होगी, किस प्रकार से कार्य करना है, कार्य योजना क्या होगी, उन सब बातों पर जो है यहाँ पे बहस होने लगी। और सबसे बड़ी बात क्या था, इस बार तो जो है महिलाओं भी इन क्लब में शामिल थी कि महिलाएं भी जाके बात कर रही है, अपने विचार रख रही है, सब कुछ जो है हो रहा है, अच्छे से चल रहा है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही फेमस क्लब हुआ, जैकोबिन क्लब, जो राजनीतिक क्लब था, जैकोबिन क्लब सबसे फेमस क्लब हो गया। अभी जो दुकानदार थे, कारीगर थे, सभी जैकोबिन क्लब के सदस्य थे। जितने गरीब लोग थे सबके सभी जैकोबिन क्लब के क्या थे, सदस्य थे। और यहाँ पे देखिए मैक्सिमिलियन वो रोबेस्पियर, ये क्या था, यहाँ का लीडर था जैकोबिन क्लब का। अभी जो जैकोबिन क्लब वाले लोग थे वो अपने आप को कुछ अलग दिखाना चाहते थे कि भाई हम दूसरे लोगों से अलग है, हम जो है फ्रांस की अगुवाई करेंगे, यहाँ पे अपने अधिकारों के लिए लड़े वड़े लड़ेंगे, ठीक है। ये लोग क्या करते थे कि भाई लंबी पतलून पहन, देखिए लंबी पतलून पहनी है यहाँ पे, है कि नहीं, महिलाओं ने भी घुटने से नीचे कपड़े पहने हैं। आमतौर पर फ्रांस में एक ऐसा रिवाज था कि सबको जो है घुटने से ऊपर के कपड़े पहनने, मतलब कि घुटना दिखाना पड़ता था। वहां पर फ्रांस में ऐसे कपड़ों का था, बट यहाँ पे जैकोबिन क्लब ने क्या किया कि नहीं भाई हम तो फुल पैंट पहनेंगे, महिलाएं भी घुटने से नीचे तक जो है कपड़े पहनेगी, इस प्रकार का एक रिवाज बना दिया। और जो घुटने से ऊपर कपड़े पहनते थे वो कुलीन वर्ग होता था, मतलब कि सामंत पैसों वाले लोग होते थे, ठीक है ना। तो यहाँ पे लंबी पतलून जो पहनते थे वो आदमी पहनते थे, महिलाएं भी घुटने से नीचे कपड़े पहनती थी और लाल टोपी लगाते थे। लाल टोपी जो थी वो स्वतंत्रता का प्रतीक हो गई कि लाल टोपी मतलब जैकोबिन क्लब का, लंबी पतलून मतलब जैकोबिन क्लब का। तो देखिए यहाँ पे जो लाल टोपी है वो सिर्फ जो है आदमी ही लगा सकता है, महिलाएं जो है लाल टोपी नहीं लगा सकती थी। आदमी को लाल टोपी लगाने का हक था, महिलाओं को नहीं। तो देखिए ये जो जैकोबिन क्लब वाले जो लोग थे ना, ये लंबी पतलून पहनने के कारण इनका नाम पड़ गया जैकोबिनो। क्या लंबी पतलून पहनते थे तो इनका नाम क्या हो गया, जैकोबिनो। लोग इनको जैकोबिनो करके लोग इनको पुकारने लगे। जैकोबिनो का मतलब होता है सौ कुलोत। क्या? सौ कुलोत। तो सौ कुलोत मतलब क्या है, फ्रांस का वर्ड है सौ कुलोत, इसका मतलब क्या होता है, बिना घुटने वाले। जो लोग बिना घुटने वाले कपड़े पहनते हैं उसका मतलब क्या हो गया, जैकोबिनो। यहाँ पे देखिए ये जो है ये मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर, ये जो है यहाँ का जैकोबिन क्लब का क्या था, लीडर था। आगे चल के सरकार पूरी इसी के हाथ में आ गई, आगे देखते हैं ना। और ये देखिए यहाँ पे जो है राजनीतिक क्लब चल रहा है, यहाँ पे सब लोग जो है चर्चा कर रहे हैं, बातचीत अपने बहस वगैरह सब कुछ चल रही है बड़े अच्छे से। अभी देखिए दस अगस्त सत्रह सौ बहत्तर को क्या हुआ कि जो जैकोबिन क्लब के सदस्य थे, जिनको जैकोबिनो कहते थे, अचानक से फ्रांस में खाद्य पदार्थों की, खाने पीने की वस्तुओं की महंगाई बढ़ गई। महंगाई बढ़ने के कारण भाई वस्तुओं का अभाव भी था, महंगाई भी बढ़ गई, लोग जो है जमाखोरी करके रख रहे हैं, तो बहुत गुस्से में आए। उन अ, अ, सभी ने प्लानिंग बनाई कि हम जाके जो है राजा के घर पे धावा बोल देंगे। तो सभी लोग टुवेलिए महल, जो पेरिस में महल था टुवेलिए महल, जहाँ पे राजा रहता था, उसके घर पे गए, जाके धावा बोल दिया महल पे। सारे रक्षकों जो है मार डाला, राजा को बंदी बनाया गया। और राजा पे इल्जाम भी था कि भाई ये जो है बाकी देशों के साथ मिलकर जो है अपने की अ, अपने ही खिलाफ प्लानिंग बना रहा है, सबको सेटिंगबाजी करके अपने ही देश के खिलाफ सबको भड़का रहा है, युद्ध वगैरह यही सब राजा करा रहा है। तो इस पर कुछ इल्जाम भी लगाए गए, जो इल्जाम जो है असेंबली में साबित हो गए और पूरे परिवार को, राजा के पूरे परिवार को जेल में ठूस दिया। और इस प्रकार से वापस से जो है फ्रांस में नए चुनाव कराए गए और इस बार सबको, जितने लोग 21 प्लस के थे, सबको अधिकार, मतदान करने का अधिकार, राजनीतिक अधिकार मिल गया। बस महिलाओं को छोड़ के, महिलाओं को अभी तक राजनीति का अधिकार मतलब मतदान करने का अधिकार नहीं मिला। तो भी नई नई असेंबली बनी। देखिए यहाँ पर जो है फ्रांस के करीबन चौथी, तीसरी चौथी बार नया संविधान बना यहाँ पर वापस फ्रांस का, ठीक है ना। तो नई असेंबली बनी है कि नहीं, नव जो नई असेंबली बनी उसका आपका नाम क्या था, कन्वेंशन।
जो नई असेंबली, जो नेशनल असेंबली नई बनी, उस नेशनल असेंबली को क्या कहा गया? कन्वेंशन नाम दिया गया। अब इस कन्वेंशन का हेड बन गया रोबोस्पियर, क्योंकि भाई जैकोबिन क्लब का लीडर कौन था? रोबोस्पियर था, मैकमिलियन रोबोस्पियर। तो सीधी सी बात है, अभी ये कन्वेंशन का बन गया हेड, लीडर बन गया। सारी फ्रांस की सत्ता अभी किसके हाथ में आ गई? रोबोस्पियर के हाथ में आ गई। अभी देखिए 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे के दिन क्या हुआ कि भाई लास्ट में जाके राजतंत्र का अंत हो गया, मोनार्की खत्म हो गई, राजतंत्र खत्म हो गया और फ्रांस को गणतंत्र कब घोषित किया गया? 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे के दिन फ्रांस को गणतंत्र घोषित किया गया। इसके बाद 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे के दिन लुई सोलह को देशद्रोह पर उस पर भी इल्जाम लगा था कि भाई दूसरे देशों के साथ मिलकर युद्ध वगैरह कर रहा है, तो लुई सोलह को जो है देशद्रोह के आरोप में मौत की सजा दे दी गई और कुछ ही दिनों के बाद उसकी पत्नी मैरी एंटोएनेट को भी मौत की सजा दे दी गई। मैरी एंटोएनेट का भाई जो कि ऑस्ट्रिया देश का शासक था, सो, सोचिए वो भी नहीं उसको बचा सका, अपनी बहन को भी नहीं बचा सका वो शासक, तो भी अंत में जाके मैरी एंटोएनेट को सजा दे दी गई। कैसे सजा दी देखिए, ये जो है ना, ये देख रहे हो ना आप, ये है गिलेटिन। ये क्या है? ये गिलेटिन है। पहले लोगों को फांसी की सजा देते थे, फांसी की सजा जो बहुत ही दर्दनाक सजा होती थी, आंखें वगैरह सब बाहर आ जाती थी, तो लोगों को लगता है इतनी सजा ऐसी क्यों सजा देनी। तो फिर डॉक्टर गिलेटिन एक आदमी थे, एक व्यक्ति थे, उन्होंने गिलेटिन इस मशीन का आविष्कार किया जिसके तहत यहाँ पे आदमी को लिटाया जाएगा, यहाँ पे जो आदमी को लिटाया जाएगा, यहाँ पे इसका सर है, ऊपर से एक धारदार चक्कू आएगी, अचानक से गिरेगी, सीधा सर धड़ से अलग। तो फ्रांस में जितने भी सजा होती थी वो गिलेटिन से ही होती थी। फा, फांसी की सजा बहुत ही दर्दनाक होती थी। तो जो देशद्रोह के आरोप में राजा लुई सोलह को भी गिलेटिन से लटका के जो है मार दिया गया था, मैरी एंटोएनेट को भी गिलेटिन पे ही जो है मार दिया गया था। अब देखिए फ्रांस में नया नया जो है ना गणतंत्र बना है फ्रांस। अभी यहाँ का राजा जो नया शासक है, लीडर है, कौन है? रोबोस्पियर है, मैकमिलियन रोबोस्पियर जो है यहाँ का नया नया लीडर बना है, ठीक है। अभी सारी सत्ता भी इसके हाथ में है, है कि नहीं? तो देखिए सत्रह सौ तिरानवे से लेकर चौरानवे तक करीबन एक साल को आतंक का युग कहते हैं। क्यों आतंक का युग कहते हैं? क्योंकि ये जो आदमी है ना रोबोस्पियर, इसने अपने आप को कुछ ज्यादा ही तवज्जो दे दिया, कुछ ज्यादा ही महत्व दे दिया। इसने इतने सख्त कानून बनाए कि लोग त्राही त्राही करने लगे। एक साल में इसने करीबन एक साल में सोलह हजार लोगों के सर धड़ से अलग करवा दिए, कटवा दिए, मौत की सजा दे दी इस एक व्यक्ति ने, इस एक आदमी ने। तो जो रोबोस्पियर था इसने बहुत ही सख्त नीतियां बनाई और इसकी कार्यशैली से जो भी असहमत होता था कि भाई इसके विचारों से जो भी असहमत है उसको मौत की सजा दे दो, इसने बात कही, रोबोस्पियर ने बात कही, जिसने नहीं मानी सजा दे दो, मौत की सजा दे दो। तो जो इसकी कार्यशैली से असहमत होता था उसको दोषी करार दिया जाता था। नेशनल असेंबली जो, जो न्यायालय थे वहां के, उस न्यायालय के द्वारा उसको दोषी, उस व्यक्ति को दोषी करार दिया जाता था। फिर उसका सर जो है कलम कर दिया, मतलब काट दिया जाता था सर, सजा सीधी सजाए मौत। एक साल में सोलह हजार लोगों की सजा मारे गए थे। सोलह हजार सिर्फ आंकड़ा है जहाँ के शहरों का वगैरह वगैरह वहाँ का। सोचिए गांवों में, देहात में कितने लोगों को मारा गया होगा, कुछ गिनती है इसकी? बिल्कुल नहीं है। तो इस एक आदमी ने बहुत लाखों में लोगों को जो है उस एक साल में मरा दिया गया था। एक दिन के तीन सौ चार सौ लोग कटते जाते थे हमेशा।
अभी देखिए इसने क्या क्या प्रतिबंध लगाया था फ्रांस की जनता पे कि भाई देखिए जो मजदूरी और कीमत थी ना, भाई जो मजदूरी की जो कीमत थी वो क्या होगी, अधिकतम सीमा फिक्स थी कि भाई आप इससे ज़्यादा मजदूरी के लिए फीस नहीं ले सकते। मान लीजिए सौ रुपया फिक्स कर दिया कि आप सौ रुपये से ज़्यादा मजदूरी का कीमत नहीं ले सकते, मतलब अधिकतम सीमा तय कर दी गई। जो गोश्त और पावरोटी की राशनिंग भी थी, मतलब जो गोश्त था, मांस था, पावरोटी जो मिलती थी, उसकी राशनिंग की गई कि भाई अभी ये सिर्फ कुछ ही लोगों को मिलेगा, जिसको पास है उसी को ही मिलेगा, सबको नहीं मिलेगा, ठीक है ना। इसके बाद किसानों को मजबूर किया गया कि ये अपने अनाज को शहर में भेजे। क्यों शहर में भेजे? क्योंकि युद्ध चल रहा है, युद्ध चल रहा है तो सेना को खाने के लिए चाहिए। तो किसानों को मजबूर किया गया कि आप अपना अनाज शहर में जाके बेचो, और कीमत तय थी पहले से ही कि भाई आपको इसी कीमत पे बेचना है। क्यों? क्योंकि खाना कहाँ पे भेजना है? सारा सेना को भेजना है, सेना खाएगी तभी तो लड़ेगी। तो किसानों पे भी अनाज बेचने के लिए, कम कीमत पे अनाज बेचने के लिए किसानों को भी बाध्य किया गया। अभी इसके बाद जो महंगे सफ़ेद आटे पर रोक लगा दी, सफ़ेद आटा मतलब मैदा, मैं जो मैदा होता है, मैदे से पाव रोटी वगैरह बनती है, उस पर भी रोक लगाई। अभी ये लोग नहीं खाएंगे क्योंकि ये महंगा है, है कि नहीं, तो अब ये लोग नहीं खाएंगे। अभी लोगों को साबुत गेहूं और जो बराबरी का प्रतीक जो है, साबुत गेहूं जो बराबरी का प्रतीक होता है, समता रोटी खाना अनिवार्य कर दिया कि आप लोग अभी गेहूं से रोटी बना के खाओगे, पाव रोटी खाने की किसी को आवश्यकता नहीं है, कुछ खास लोगों को छोड़ के, ठीक है। अभी यह इतना तो ठीक था। भाई साहब ने क्या किया, भाई साहब ने ये किया कि बोलने पे भी प्रतिबंध लगा दिया कि आपको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना। जैसे कि फ्रांस में पहले क्या बोलते थे, किसी व्यक्ति को संबोधित करते थे तो मनुष्य बोलते थे, क्या कहते हैं, मनुष्य मतलब महाशय कहते थे। किसी के मैडम को करते थे तो मदाम कहते थे, मदाम मतलब महोदया कहते थे। किसी आदमी को बुलाना है तो मानव ठीक है ना, मतलब महाशय। किसी महिला को बुलाना है तो मदाम। इसने क्या कहा, नहीं ऐसा नहीं बोलेंगे, अब अब क्या बोलेंगे, सीतोयन बोलेंगे। मतलब किसी आदमी को बुलाना तो सीतोयन, मतलब सीतोयन करके बुलाइए, मदोश्यन नहीं बुलाएंगे। इसके बाद किसी महिला को बुला बुलाना है तो सीतोइन करके बुलाइए, सीतोइन मतलब कि नागरिका। तो किसको क्या बुलाना है इसने भी वो सारे चेंज कर दिए कि भाई आपको ये नहीं बोलना, ये शब्द नहीं बोलना, ये शब्द बोलना है, क्योंकि इस शब्द से जो है अलग भावना आती है, कुलीनों वाली फीलिंग्स आती है। इस प्रकार से इसने बहुत से प्रतिबंध लगाए थे। इसने अब क्या किया कि जितने चर्च थे ना, सब चर्चों को बंद कर दिया। क्या आवश्यकता है चर्च की, नहीं करनी पूजा पाठ, सबको चर्च को बंद कर दिया और चर्च की जगह इसने क्या खोल दिया, ऑफिस खोल दिया। भाई साहब जो जनता इस पे ट्रस्ट करती थी, विश्वास करती, जो जैकोबिन क्लब के सदस्य थे, जो इस, इस जैकोबिन क्लब के सदस्य ने इसको अपना शासक बनाया था, इसको अपने सर पे बिठाया था, यही जाके उनके लिए बहुत बड़ा घातक सिद्ध हुआ। सारी जनता त्राही त्राही करने लगी, एकदम से हिल गई सारी जनता। अंत में क्या हुआ, सभी जनता ने इसको जाके जेल में ठूसा और सत्रह सौ चौरानवे में इसी के कानून, जो इसी ने जो न्यायालय बनाया था, इसी ने जो कानून बनाए थे, उसी कानून के तहत सत्रह सौ चौरानवे में इसको न्यायालय ने इसको दोषी पाया गया ज्यादा जनता का कत्ल करने के लिए, और इसको भी उसी तरह गिलेटिन पर लटका कर मार डाला, सर कलम कर दिया। तो जैसा इसने किया वैसा का वैसा अंत में इसको वापस से तुरंत ही मिल गया था। अब देखिए जो मैक्सिमिलियन था, वो भी गया। अभी फ्रांस में वापस से नया संविधान बना, सत्रह सौ पंचानवे में एक नया संविधान बना, ठीक है ना। अभी उस संविधान जो ये अभी जो ये सत्ता थी ना, अभी सत्ता थर्ड एसेट से हट के किसके पास आ गई? मध्यम वर्ग के पास जो है सत्ता आ गई थी। जो बीच वाले लोग थे, मध्यम वर्ग थे, उनके पास सत्ता आ गई थी, जिनके पास पैसे वगैरह थे, सारी सत्ता मध्यम वर्ग के पास आई। इन्होंने मिलकर नया संविधान बनाया है कि नहीं। और नए संविधान में क्या प्रावधान रखा कि भाई जो संपत्तिहीन लोग हैं उनको मताधिकार का अधिकार नहीं मिलेगा, मतलब कि जिसके पास पैसा नहीं, जो टैक्स नहीं दे सकता, उसको वोटिंग का अधिकार नहीं मिलेगा। इसमें देखिए जो संविधान था इसमें क्या प्रावधान था, तो जो देखिए ये क्या करते थे कि दो चुनी हुई विधान परिषदों का इसमें प्रावधान था, मतलब कि इस बार एक विधान परिषद नहीं होगी, इस बार होगी दो विधान परिषद, दो विधान, एक यहाँ पे विधान परिषद, एक विधान परिषद यहाँ पे, दो विधान परिषद होगी और दोनों विधानसभा में होगी एक एक कार्यपालिका। क्या होगी? कार्यपालिका, एक एक होगी कार्यपालिका, इसमें भी एक कार्यपालिका, इसमें भी एक कार्यपालिका, और हर कार्यपालिका में होंगे पांच पांच सदस्य। कितने होंगे? पांच पांच सदस्य, जिनको डायरेक्टरी कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? ये जो पांच सदस्य है, जो कार्यपालिका है पांच सदस्य वाली, इनको क्या कहा जाएगा? डायरेक्टरी कहा जाएगा, इसको भी डायरेक्टरी कहा जाएगा। तो अभी दो सरकार, मतलब कि एक तरह देखिए यहाँ पे कार्यपालिका है, एक में दो कार्यपालिका बन गई, ठीक है ना। अभी अगर ये कोई फैसला करती तो इसका मन मुटाव हो जाता, ये कोई फैसला करती तो ये उठ जाता। अभी दोनों के बीच में आपस में जो है झगड़े होने लगे कि हम कहे वो सही है, ये कहे नहीं हम कहेंगे वो सही है, तो इस प्रकार से दोनों के बीच में ही झगड़े होने लग गए। तो झगड़े होने लग गए तो राजनीतिक अस्थिरता पैदा होने लग गई। अभी इसका फायदा देखिए, युद्ध अभी तक चल रहा है, युद्ध अभी तक बंद नहीं हुआ, और इसका फायदा उठाया सैनिक तानाशाह नेपोलियन बोनापार्ट ने। बोनापार्ट ने देखा कि भाई सत्ता में तो सब कुछ बिखरा पड़ा है, कोई लड़ रहा है झगड़ रहा है, है कि नहीं। और जो नेपोलियन बोनापार्ट था ये जहां जहां लड़ रहा था उस सभी जगह युद्ध जो है जीत गए थे। जहां जहां ये लड़ रहा था सभी जगह युद्ध इसने जीत लिया था, बहुत ज्यादा उभर के आया था। और इस नेपोलियन बोनापार्ट पे जितनी भी सरकार आई उन सबका बहुत ज्यादा विश्वास था, यहां तक कि लोगों का भी इस पे विश्वास था कि ये जो कर रहा है एकदम सही है। तो नेपोलियन बोनापार्ट को एक मौका मिल गया कि सत्ता इस समय बंद है, ऐसा करते कुछ हम ही करते जाके अधिकार जमाते हैं। तो नेपोलियन बोनापार्ट ने जाके तख्ता पलट कर दिया, सारी सरकार को नीचे गिरा दिया, अपना खुद का अधिकार कर लिया। जब इसने ये किया तब उसकी महज तीस साल की उम्र थी, तीस तीस साल की उम्र में सारी सेनाओं की मदद से तख्ता पलट किया और इस बार तीन कंसोलेंट्स वाली एक नया संविधान बनाया जिसमें तीन कंसोलेंट्स होंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों मिलकर जो है फैसला करेंगे। तो देखिए सबसे पहला फर्स्ट कंसोलेंट ये खुद ही होगा कि मैं ही सबसे पहला फर्स्ट कंसोलेंट हूँ। देखिए ये जो है यहाँ पर आप देखो ये है नेपोलियन, ये सेकंड, ये थर्ड कंसोलेंट। ये पहला कंसोलेंट नेपोलियन है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। तो तीन कंसोलेंट मिलकर फैसला करेंगे, कानून वगैरह सब जो है मिल बांट के बनाएंगे। लेकिन भाई साहब को ये मंजूर नहीं था कि जो करूंगा मैं अकेले ही करूंगा। लास्ट में जाके 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट ने खुद को सम्राट घोषित कर दिया कि अब से मैं ही फ्रांस का क्या हूं, राजा हूं, किंग हूं।
फ्रांस की क्रांति कहां से शुरू हुई? भाई राजा को मिटाने से शुरू हुई, वापस से कहां पे आके गई? राजा पर ही आ गई। अब देखिए नेपोलियन बोनापार्ट 1804 में सम्राट तो बन गया। अभी इसको क्या चाहिए कि भाई अपना फ्रांस छोटा कैसे है, बड़ा बनाना है ना, अपने फ्रांस की सीमा को बड़ी बड़ी करनी है, बड़ा बनाना है। तो गया और जाके लड़ने लगा युद्ध, चारों तरफ युद्ध चल रहा है, लोग भी इसके पीछे चल रहे हैं, युद्ध हो रहे, युद्ध जो है लड़े जा रहे हैं। तो देखिए इसने जो है यहाँ का इलाका जीत लिया, ये यहाँ का इलाका जीत लिया, फिर इस, इसको भी जीत लिया, इसको भी जीत लिया, इसको भी जीत लिया। तो इस प्रकार फ्रांस ने जो है बहुत सारा इलाका जो है जीत लिया। बहुत से देशों ने तो अपने खुशी खुशी दे दिया, ले लो भाई हमको युद्ध नहीं करना, तुम ले लो इलाका। बहुत से देशों ने दे दिया और किसी से जबरदस्ती लिया। तो ऐसे ऐसे करके फ्रांस की सीमा जो है विस्तार होता गया, बढ़ती गई फ्रांस की सीमा। अभी देखिए हर एक व्यक्ति के बुरे दिन तो आते ही हैं। जब वाटरलू की लड़ाई थी, मतलब कि जब वाटरलू की लड़ाई चालू थी कि एक तरफ फ्रांस है, बाकी एक तरफ जो है जितने जो यूरोपियन देश है, बाकी जैसे कि फ्रांस को छोड़ के इटली है, जर्मनी है, जितने फ्रांस के अलावा बाकी जितने जो यूरोप के देश है, इंग्लैंड है, सभी लोग फ्रांस से जो है आके लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं कि भाई हम युद्ध चल रहा है। और उसी युद्ध में जो है नेपोलियन बोनापार्ट की होगी हार। ये जो वाटरलू का युद्ध था इसमें नेपोलियन बोनापार्ट की हार हो गई। और इसके बाद 1815 में ये युद्ध हुआ था, इस युद्ध में नेपोलियन बोनापार्ट की हार हो गई। इसके बाद नेपोलियन बोनापार्ट सेंट हेलेना द्वीप पे जाके रहने लगा, वहीं से अपना शासन वगैरह चलाता था। फिर 1821 में क्या हुआ कि नेपोलियन बोनापार्ट की जो है मृत्यु हो गई बावन साल की उम्र में, 52 साल की एज में इसकी मृत्यु हो गई। बहुत से लोग इसको ऐसा कहते हैं कि पेट के कैंसर था इसलिए इसकी मृत्यु हुई। बहुत से लोग 2001 में एक रिसर्च हुई थी उसके तहत कहते हैं कि भाई इसको तो आर्सेनिक एक जहर दिया गया था उसके कारण इसकी मृत्यु हुई थी। तो बहुत सी ऐसी थ्योरी है कि कैसे मृत्यु हुई, कुछ खास पता है नहीं। फ्रांस की क्रांति थी, क्या वो महिलाओं के लिए भी थी? क्या महिलाओं को भी अधिकार मिले थे? Did women have a revolution? देखिए महिलाओं को थोड़े बहुत अधिकार मिले थे, पढ़ने के अधिकार मिले थे, काम करने के अधिकार मिले थे, किंतु महिलाओं को जो मतदान करने का अधिकार था, जो राजनीतिक अधिकार थे, जो पॉलिटिकल राइट्स थे, वो नहीं मिले थे। आपको ये घटना तो याद ही होगी कि सभी महिलाएं जो है अपना रैली निकाल रही, मार्च निकाल रही। 5 अक्टूबर सत्रह सौ नवासी की घटना है कि सभी लोग गए व्यवसाय के पैलेस पे, वहां के राजा पे जाके धावा बोल दिया और राजा को अपने साथ उठा के पेरिस में एक महल में लेके आके रख दिया, जिसको ट्रेविलिए का महल कहते हैं, वहां पे लेके आके राजा को रख दिया। अभी वहीं पे राजा जो है रहने लगा था। ठीक है, तो ये घटना आपको याद होगी, हमने पहले भी पढ़ चुकी इस घटना को। अभी देखिए जो आम महिलाएं थी, जो देखिए सभी पति जो उनके थे ना, महिलाओं के पति वगैरह थे, वो सब तो गए थे कहाँ, युद्ध लड़ने, युद्ध चल ही रहा था, है कि नहीं। तो वो सभी लोग सिलाई बुलाई का काम करती थी, कपड़ों की धुलाई वगैरह करती थी, फल सब्जियां बाजार में बेचने जाती थी, संपन्न घरों में काम भी करती थी, और कुछ महिलाएं तो वेश्यावृत्ति के काम में भी थी, मजबूरी थी, शौक से नहीं थी, ठीक है ना।
देखिए क्या हुआ कि भाई महिलाओं को कोई अधिकार था ही नहीं, न तो पढ़ने लिखने का अधिकार था, नहीं व्यवसायिक प्रशिक्षण मतलब काम करने का, काम सिखाने का कोई अधिकार नहीं था, कोई कोई मौके ही नहीं थे महिलाओं के लिए। लेकिन जब सत्रह सौ इक्यानवे में संविधान में भी क्या हुआ कि महिला को निष्क्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया। जब सत्रह सौ एक थोड़ी बहुत महिला को उम्मीद थी कि भाई नया संविधान बना है, कुछ हमको अधिकार मिल जाएंगे, लेकिन जैसे ही महिला को पता चला कि भाई जो नया संविधान बना सत्रह सौ इक्यानवे में, उसमें भी महिला को निष्क्रिय नागरिक मतलब कि वोट नहीं दे सकती महिलाएं, बड़ा धक्का लगा महिलाओं को। लेकिन क्या कर सकते, कुछ कर नहीं पाई महिला उस समय। इसके बाद देखिए अभी जो सरकार थी, सरकार ने कुछ इंतजाम किए थे महिलाओं के लिए, जैसे कि उनको जो मूलभूत आवश्यकता थी उसके लिए प्रबंध किए थे, जैसे कि सरकारी विद्यालयों की स्थापना की थी, स्कूल की शिक्षा अनिवार्य कर दी थी, शादी के लिए बाध्य नहीं, जो पहले क्या होता था कि पिता लड़कियों को कहता था कि जबरदस्ती करता था कि तुमको शादी करनी ही पड़ेगी, लेकिन सरकार ने नियम बना दिया कि अब कोई भी लड़की को शादी के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, है कि नहीं। इसके बाद जो शादी होगी उसका पंजीकरण होगा ताकि कोई धोखा न दे सके। इसके बाद जो तलाक होगा वो कानूनी ढंग से तलाक होगा, ऐसे नहीं कि तलाक तलाक कह के ऐसा तलाक नहीं होगा, कानूनी ढंग से प्रॉपर तलाक होगा। इसके बाद जो व्यवसायिक प्रशिक्षण था वो भी दिया जाने लगा ताकि महिला अपने पाँवों पर खड़ी हो सके। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पे महिलाओं के मुख्य अधिकार होता है वोट देने का अधिकार, जिसके बल पे महिलाएं अपनी सरकार बना सकती थी, वो अधिकार अभी तक मिला ही नहीं। जब यही अधिकार नहीं मिला तो महिलाएं अपनी आवाज़ उठाएगी कैसे, क्योंकि भाई आवाज़ उठाएगी तभी तो अपनी सरकार बनाएगी, लेकिन सरकार बनाने के लिए उनको वोट देने का अधिकार था ही नहीं। यहाँ पे उनको निष्क्रिय नागरिक घोषित किया गया था। तो महिलाओं को वो इसलिए लड़ाई थी कि भी इनको वोटिंग का अधिकार मिले महिलाओं को। यहाँ पे देखिए महिला क्या काम कर, देखिए ये सब महिलाएं हैं, ये यहाँ पे बेकरी पे पाव रोटी के लिए खड़ी है, लाइन में खड़ी है, इनको पाव रोटी जो है मिल जाए, यही जो है महिलाएं काम करती थी। लेकिन मुख्यतः उनको वोट देने का अधिकार अभी तक नहीं मिला था। अब देखिए जब जैकोबिनो क्लब का शासन आया, जब जैकोबिनो की सरकार आई, तो उसने क्या किया कि जो महिलाओं के क्लब थे जहाँ पे महिलाएं बैठ के चर्चा करती थी, उन सभी क्लब को बंद कर दिए गए थे। फ्रांस में करीबन महिलाओं को साठ क्लब थे। कितने? साठ क्लब जहां महिलाएं बैठ के चर्चा करती थी। और the society of revolutionary and republican women सबसे फेमस क्लब था, सबसे प्रसिद्ध क्लब था फ्रांस का, जहां पे महिलाएं ज़्यादा एक्टिव थी, जहां पे अपनी मांग बहुत ही जोर शोर से उठाती थी महिलाएं। लेकिन उस क्लब को भी जो है जैकोबिनो शासन में बंद कर दिया गया। और महिलाओं की जो राजनीतिक अधिकारों की मांग थी वो मांग धीरे धीरे बढ़ने लगी, लेकिन मांग को दबाया जाने लगा। जब जैकोबिनो का मतलब जो रोबेस्पियर है उसका शासन था, तो बहुत सी महिलाओं को मृत्यु दंड दिया था, गिलेटिन से काट दिया गया था बहुत सी महिलाओं को। जो आतंक का युग था, जिसको रोबेस्पियर का युग भी कहते हैं, सत्रह सत्रह सौ तिरानवे से लेकर चौरानवे के बीच में, इसके बीच में महिलाओं के क्लब बंद कर दिए गए, राजनीतिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया गया, गिरफ्तार करके फांसी या फिर गिलेटिन पर चढ़ा के काट दिया गया। अंत में क्या हुआ देखिए, महिलाएं कितने दो सौ, दो सौ तीन सौ वर्षों से अपने वोटिंग के अधिकार की मांग कर रही थी, लेकिन फ्रांस में कब जाके महिलाओं को वोटिंग का अधिकार मिला? उन्नीस सौ फोर्टी सिक्स में, 1946 में महिलाओं को जाके अधिकार मिला वोटिंग का। भारत एकमात्र विश्व का ऐसा देश है जिसने जैसे ही पहला संविधान बनाया उसी संविधान में सभी लोगों को इक्वली मतदान का अधिकार, वोटिंग का अधिकार दिया था कि सभी लोग वोट कर सकते, जो 21 साल से ऊपर है वो सभी लोग वोट कर सकते, उसमें महिलाएं पुरुष सभी शामिल थे। फिर उन्नीस सौ नवासी में राजीव गांधी ने वो 21 साल की उम्र घटा के 18 साल कर दी थी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से महिलाओं का जो संघर्ष था ना, देखिए कब से महिलाएं अठारहवीं सदी से संघर्ष कर रही थी, डेढ़ सौ साल के बाद जाके उनको वोटिंग का अधिकार मिला है कि नहीं। बहुत मुश्किल है भाई इतना सब्र रखना कि महिलाओं को, और यूरोप में महिलाओं को अभी ऐसे बहुत से ऐसे देश है अभी भी जहां महिलाओं को जो है मतदान का अधिकार नहीं है। दास प्रथा का उन्मूलन कैसे हुआ? The abolition of slavery. कि भाई साहब दास प्रथा भी फ्रांस की क्रांति की बहुत बड़ी समस्या थी। दासों को वहां पर रखा जाता था, उनको भी अपने अधिकारों का हक था। दास प्रथा क्या थी बेसिकली कि जो यूरोप था, अमेरिका था, वो अफ्रीका जो उनके उपनिवेश थे वहां से दासों को उठा के लाता था, अपने यहाँ पे गुलाम बना के काम वगैरह करवाता था। ये था दास प्रथा। जैकोबिन का जब शासन आया, जब रोबेस्पियर का शासन आया, तो उसमें सुधार किया गया, अभी दास प्रथा को खत्म कर दिया गया। देखिए यूरोप ने बहुत सारे अपने उपनिवेश बनाए थे, जैसे कि ये जो है ये अंटार्कटिक ओशन है, यहाँ पे जो है ये जो है कैरेबियन सी है, यहाँ पे मतलब कैरेबियन सागर है, यहाँ पे इसके बहुत सारे उपनिवेश भी थे। भारत में भी इसका एक उपनिवेश था इंग्लैंड का। तो जो यहाँ पे उपनिवेश थे, जैसे कि जो यहाँ पे देखिए मार्टिनंग है, यहाँ पे इसके बाद जो है गोडेलॉफ है, इसके बाद यहाँ पे सेंट डोमिंगो है, ये यहाँ पे उपनिवेश थे। यहाँ पे जो है तंबाकू, चीनी, नील, कॉफ़ी की अच्छी खासी खेती होती थी। अभी लोगों को चाहिए खेती तो चाहिए, उत्पादन तो चाहिए, लेकिन काम किसी को करना नहीं है। ये जो यूरोप के लोग थे काम करने के लिए थे आलसी, काम करना नहीं है, तो क्या करते थे जो वहाँ के व्यापारी लोग थे वो क्या करते थे कि भाई यहाँ पे अफ्रीका में जाते थे, क्योंकि अफ्रीका में भी इनका उपनिवेश था, अफ्रीका में जाते थे, यहाँ के लोगों को उठा के यहाँ पे भेजते। देखिए अफ्रीका में जाते थे, यहाँ के लोगों को जहाज में बिठा के कुछ लोगों को यहाँ पे छोड़ देते थे, कुछ लोगों को यहाँ पे छोड़ देते थे, कुछ लोगों को यहाँ पे जाके बेच देते थे। किनको? लोगों को जाके बेच देते, जो व्यापारी होते थे यहाँ पे बेच देते थे। जहाज लेके आते थे, यहाँ पे आके यहाँ का जो सरदार होता था उनसे बातचीत करके सभी जो दास थे उनको खरीदते थे और खरीद के क्या जाते थे, यहाँ पे जाते थे, बेच देते थे और उन्हीं से मार पीट के मतलब एकदम जानवर से भी बुरी हालत इनकी कर देते थे। और जो अफ्रीका मूल के जो निग्रो लोग थे उनको जो है ज़्यादा दास बनाया जाता था, है कि नहीं। तो श्रम की कमी के कारण ये लोग जाके दास खरीदते थे। अभी देखिए जो जो फ्रांस में ना सत्रहवीं सदी में दास प्रथा का क्या हुआ, प्रारंभ हुआ। जब सेवनटीन सेंचुरी थी तब फ्रांस में दास प्रथा का प्रारंभ हुआ। फ्रांसीसी सौदागर जाते थे, बोर्डो नानते बंदरगाह से जाते थे। ये जो है ये बंदरगाह अफ्रीका स्थानीय, मैं आपको दिखाता हूँ आगे, ये जो बो, जो बोर्डे है और ये नानते बंदरगाह ये अफ्रीका में है, वहां पे जाके दासों को खरीदते थे। आप देखिए ये जो है ये ये जो ये नानते बंदरगाह है, यहाँ पे आके जो दासों को खरीदते थे और खरीद के जो है यहाँ से यहाँ पे नानते बंदरगाह है, यहाँ से खरीद के सभी दासों को यहाँ यहाँ बेचते थे और सभी से अपना काम निकलवाते थे, ठीक है ना। ये क्या करते थे, तीन तीन महीने तक जो व्यापारी थे तीन तीन महीने तक जहाज में बिठा के यहाँ से बिठाते, तीन महीने तक यहाँ पे आने में टाइम लगता था, यहाँ पे जाने में टाइम लगता, तीन महीने तक बिठा के जो है, बिठा के नहीं ठूस के, ठूस के तीन भूखे प्यासे तीन तीन महीने ठूस के जो है दासों को लेके जाते थे, अपना काम निकालते। देखिए यहाँ पे एक जहाज है, जहाज के अंदर एक कोठरी बनाई गई। देखिए इस कोठरी में जो है इनको रखा जाता था कि इनको दासों को फीड किया जाता था, यहाँ पे रखा जाता, फीड किया जाता। देखिए यहाँ पे दास जो है दासों को फीड किया हुआ है ना, यहाँ पे सभी दास है, इनको फिट किया हुआ है। देखिए दासों को लेके आए, मार पीट जैसे जैसे करके लेके आ रहे, इसको अंदर बिठा रहे, डाल रहे, फिर यहाँ पे लाके इसको जो है यहाँ पे फिट कर। ये जो है नानते बंदरगाह है। ये पे देखिए दासों को जो सभी बच्चे हैं, स्त्रियाँ हैं, सभी लोगों को जैसे तैसे करके काम एकदम जानवर से भी इनकी बुरी हालत करके जो है काम कराया जाता था। तो बहुत ही बुरी हालत थी, बहुत ही दयनीय हालत थी दासों की। दासों के लिए भाई जैकोबिन जब रोबेस्पियर था उसने इस प्रथा पे प्रतिबंध लगा दिया था, दास प्रथा पे। को अठारहवीं सदी में ना दास प्रथा पे प्रतिबंध लगाने की मांग उठी थी नेशनल असेंबली में। तो जब भी प्रतिबंध की मांग उठती तो जो व्यापारी दासों को लेके आके बेचते थे उनका विरोध होने लगता था, और पैसे वाले लोग थे, विरोध होगा तो काम नहीं हो पाता था। लेकिन जैकोबिनों का जब शासन आया, जब कन्वेंशन का शासन आया सत्रह सौ चौहत्तर में, तो अंततः दास मुक्ति कानून पारित कर दिया गया और ये कम से कम दस साल तक चला। मतलब दस साल तक दासों पर ऊपर कानून बना था कि दास प्रथा नहीं चलेगी। लेकिन जब नेपोलियन ही वापस, जब नेपोलियन आया तो इसने दास प्रथा को वापस से प्रारंभ कर दिया कि काम कौन करेगा, दास नहीं होंगे तो काम कौन करेगा। तो वापस से इसने जो है दास प्रथा को वापस से स्टार्ट कर दिया गया और अफ्रीका के जो समुदाय थे, मूल समुदाय जो निग्रो लोग थे, उनको उठा के दास बना के लाते थे। अंत में 1848 में दास प्रथा का बिल्कुल ही समाप्त कर दिया गया था फ्रांस में। कि जो क्रांति हुई उस क्रांति से लोगों की जो आम जिंदगी थी उस पर क्या असर पड़ा, the revolution and everyday life, मतलब लोगों की जो जिंदगी थी, जो रोजाना की जिंदगी थी, उस पर क्या असर पड़ा और फ्रांस की क्रांति के जो क्या क्या परिणाम हुए, आज हम ये सब कुछ देखने वाले हैं। देखिए क्या हुआ कि सत्रह सौ नवासी के बाद जो है फ्रांस में अनेक प्रकार के परिवर्तन देखने को मिले थे। क्रांतिकारी सरकार आई थी, उस सरकार ने जो है स्वतंत्रता और समानता के आदर्शों को रोजाना की जिंदगी में उतारने का प्रयास किया, लोगों को एहसास दिलाया कि भाई तुम स्वतंत्र हो, सबके लिए अधिकार समान है, लोगों को ये एहसास दिलाया, लोगों ने अपने उसको जीवन में फॉलो किया। तो इसके बाद जब बास्तिल का विध्वंस हुआ था, जो बास्तिल का किला था, यहाँ पे देखिए बास्तिल का किला है, जब इस बास्तिल के किले का विध्वंस किया था लोगों ने, तो विध्वंस के बाद सत्रह सौ नवासी में सेंसरशिप की समाप्ति कर दी थी। फ्रांस में एक बहुत घटिया कानून था सेंसरशिप का कानून। उस कानून के तहत किसी को अपनी किताब निकालनी है, किसी को अखबार में कुछ लिखना है, किसी को नाटक प्रस्तुत करना है, तो उसको पहले वो राजा के जो अधिकारी थे उनके सामने जाकर प्रस्तुत करना पड़ेगा, किताब दिखानी पड़ेगी, कुछ गलत लिखा हुआ होगा तो वो हटाना पड़ेगा, उसके बाद जो है इसको लागू किया जाएगा। मतलब कि जो गलत है उसको हटा के बेचो, मतलब जैसा राजा चाहता है वही लिखो, वही दिखाओ, वही अखबार में छापो। तो ये था सेंसरशिप का कानून। मतलब कि एक तरह से अभिव्यक्ति की आज़ादी पर जो है प्रतिबंध लगा था। तो बास्तिल के विध्वंस के बाद सेंसरशिप का जो कानून था उसकी समाप्ति कर दी गई थी। इसके बाद जब समाप्ति कर, कर दी गई तो लोगों ने किताबों में अपने विचार छापने स्टार्ट किए, अखबारों में अपने लेख छापने स्टार्ट किए, नाटक अलग-अलग प्रकार के प्रस्तुत करने लगे लोगों को जागरूक करने के लिए। इसके बाद जब बास्तिल का विध्वंस हुआ तो लोगों के लिए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को नैसर्गिक अधिकार बना दिया गया कि हर व्यक्ति को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिली हुई है, ये उसका प्राकृतिक अधिकार, नैसर्गिक अधिकार है। ये अधिकार सबको जन्म से मिल जाता है। जो व्यक्ति चाहे वो बोल सकता है, अपने विचार रख सकता है, चाहे वो सरकार के खिलाफ अपना कुछ बोले या लोगों के खिलाफ या किसी भी खिलाफ बोल सकता है, अपने विचार रख सकता है। अखबार, पर्चों और पुस्तकों पर छपी तस्वीर की बाढ़ आ गई। मतलब कि भाई साहब जब सेंसरशिप का कानून हटा, सभी लोग अपने विचार लोगों को बताना चाहते हैं, देखो मेरे ये विचार है, लोग अखबार में लिख रहे, पुस्तकें छाप रहे, पन्ने बांट रहे, तो एक बहुत ही ज़्यादा मार्केट में फैल गया ये सब। और यहाँ तक कि जो तस्वीरें जी थी ना अखबार में अभी पहले से लिखते थे, अभी भाई जो लोग पढ़ नहीं पाते वो क्या करेंगे, तो अभी तस्वीर छाप के अखबार में तस्वीर छाप छापी जाने लगी और वही जो अखबार थे अभी वो गांव देहातों में जाने लगे और वहाँ पे लोग जाके देखते थे, समझते थे कि अच्छा ये है, ये ये है, ये है, क्योंकि सभी लोग तो पढ़े लिखे नहीं थे, तो जो पढ़े लिखे नहीं थे उनके लिए जो देखने का माध्यम तस्वीर वगैरह ये जो है अखबार में छापी जाती थी। वहां पे प्रेस स्वतंत्रता का मतलब क्या था कि मतलब फ्रांस में प्रेस स्वतंत्रता मतलब क्या था कि किसी भी घटना पर परस्पर विरोधी विचार भी व्यक्त किया जा सकता है। कोई भी घटना हो, ऐसा नहीं कि हम उसका समर्थन ही करेंगे, हम उस पर विरोध भी कर सकते हैं। ये था स्वतंत्रता या प्रेस स्वतंत्रता का अधिकार। वहां पे जो नाटक होते थे, संगीत होते थे, उससे भी जो जुलूस निकलते थे, रैलियां निकलती थी, उनमें भी स्वतंत्रता, न्याय, राजनीतिक और दार्शनिक विचारों को प्रस्तुत किया जाता था। नाटक के माध्यम से प्रस्तुत कर, देखो आपके ये ये अधिकार है, देखो आप ऐसे ऐसे बोल सकते हो, है कि नहीं। क्योंकि जो पढ़े लिखे लोग नहीं थे वो कैसे समझेंगे, तो उसको जागरूक करने के लिए, उन लोगों को जागरूक करने के लिए नाटक रखे जाते, संगीत गीत बनाए जाते थे, जुलूस निकाले जाते ताकि लोग समझ सके, जो पढ़े लिखे लोग नहीं वो जागरूक हो सके, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हो सके। और अशिक्षित लोगों तक जो है ये काफ़ी फैल गया और अशिक्षित लोगों को भी समझ में आने लगा कि हाँ हमारे भी कुछ अधिकार है, कुछ नैसर्गिक अधिकार है, कुछ सरकार ने अधिकार दिए। सब लोग जो है अपने अपने आप को समझने लगे, अपने अधिकारों को जानने लगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक मशीन है, ये मशीन है, वहां पे कल्चर था कि मोटे लोगों को पतला करो, तो ये आदमी मोटा है, इस आदमी को पकड़ के इस मशीन में डाल दिया जाएगा और पतला होकर ये आदमी बाहर निकलेगा। देखिए है कि नहीं, इसका पेट को दबा दो अंदर से ताकि पतला हो जाएगा। तो ऐसा कुछ होता है क्या? तो वहाँ पे फ्रांस में ऐसा कल्चर चल पड़ा था किसी ज़माने में, ठीक है ना। आगे देखिए फ्रांस की क्रांति के क्या क्या परिणाम हुए, क्या क्या बदलाव आए। देखिए पहली बात तो ये थी कि जो वहाँ का मोनार्की शासन था, जो राजा का शासन था, वो हट के वापस नेपोलियन के पास आ गया था। तो एक तरह से जो शासन था, जो क्रांति थी, वो 360 डिग्री के एंगल में ही चली, मतलब कि एकदम से घूम फिर के वहीं पे वापस से क्रांति आ गई। राजा से खत्म हुई, सैनिक तानाशाह पे आके खत्म हुई, मतलब राजा से स्टार्ट हुई, सैनिक तानाशाह पे आके खत्म हुई क्रांति यही थी। मतलब राजाशाही से लेके सैनिक तानाशाही तक एक क्रांति चली। जब नेपोलियन की मौत हो गई तो उसके बाद वापस से जो लुई की संतानें थी उनको गद्दी पे बिठा दिया गया था, वो अपना चलाते थे। हाँ, अलग से जो नेशनल असेंबली थी वो चलती थी, ठीक है ना। जो नेपोलियन द्वारा जो चर्च की पुनर्स्थापना की गई, जब जैकोबिनो का शासन आया था तो उसने सभी चर्च को बंद कर दिया गया था, लेकिन जब नेपोलियन आया तो उसने चर्च को वापस से जो है खोल दिया, उसकी पुनर्स्थापना कर दी गई। जो कुलीन, जब बास्तिल का विध्वंस हुआ था, बास्तिल के विध्वंस के बाद बहुत से सामंत, बहुत से कुलीन जो है दूसरे देशों में भाग गए थे, तो उन दूसरे देशों से वापस से लौट के अपने देश में आ गए। हालांकि यहाँ लौट के आए तो उनकी जमीन वगैरह वापस कुछ मिली नहीं, वो अपना खुद के बसा के रहने लगे थे वो सामंत वहाँ पे फ्रांस में, ठीक है ना। जो महिलाएं थी, दास थे, किसान थे, मजदूर थे, अंत में उनको कुछ नहीं मिला, ज़्यादा उनके आर्थिक या फिर ज़्यादा उनके जो सुधार आए नहीं, ज़्यादा उनमें कुछ बदलाव हुआ नहीं। एक तरह से फ्रांस की क्रांति जहाँ से प्रारंभ हुई वहीं पे आके खत्म हुई। राजा को हटाने के लिए थी, अपने अधिकारों को लेने के लिए थी, वापस से आके राजा पे ही क्रांति खत्म हुई और अधिकार थोड़े बहुत मिले, इतने ज़्यादा अधिकार मिले नहीं थे। महिला को तो अधिकार मतलब सौ डेढ़ सौ साल के बाद कहीं मतदान का अधिकार 1948 में, 1948 में जाके वोटिंग का, वोट देने का अधिकार महिलाओं को मिला था, ठीक है ना। तो ये थी पूरी फ्रांस की क्रांति। आज के इस वीडियो के साथ हमने फ्रांस की क्रांति का जो पूरा आपका अध्याय था, पूरा चैप्टर था, उसको फिनिश कर दिया गया है, उसको खत्म हो गया है। तो सो धन्यवाद, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।